आपका सहयोग और आपका
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, मैं हूं गौरव श्रीवास्तव। प्राइम डिबेट में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। और इस समय देश में तमाम तरह के बयानबाजी चल रही है। उन बयानबाजी के बीच तमाम तरह के जो माहौल है वो भी चल रहा है। माहौल इसलिए बोलेंगे क्योंकि माहौल कई प्रकार का होता है, धार्मिक माहौल भी है तो दूसरी तरफ यहाँ पर सियासी माहौल भी है। माहौल इसलिए बोलेंगे क्योंकि चुनाव भी पास आ गए हैं और अब राजनीतिक सरगर्मियां हैं वो लगातार बढ़ती जा रही हैं। बयान छोटे हो या बड़े हो, पर कहीं ना कहीं बयान का कुछ ना कुछ मायने जरूर होते हैं, चाहे राजनीतिक दल दें और चाहे एक संगठन दें। मामला और बयान कल का है कि दशहरा, जो कि संघ का स्थापना दिवस कहलाता है, 1925 में संघ की स्थापना हुई थी, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ यानी RSS। और कल उनके प्रमुख मोहन भागवत ने दशहरा के समय जो समारोह को संबोधित कर रहे थे, उस समय उन्होंने कई महत्वपूर्ण बातें कही। बातें महिला सशक्तिकरण को लेकर भी कही, बातें जनसंख्या संतुलन को लेकर भी कही। और उनका कहना यह है कि जो जिस तरह से जनसंख्या असंतुलित हो रही है उसके लिए जनसंख्या नियंत्रण कानून जरूरी है, समान तरह से समान लोगों पर लागू हो, क्योंकि अगर प्रामाणिकता से लागू होगा तो निश्चित रूप से उसका लाभ देश को मिलेगा, क्योंकि देश में लगातार जनसंख्या का जो ग्राफ है बढ़ता चला जा रहा है। और आंकड़े ये बताते हैं कि 2030 तक, यानी आज से महज 7 साल के बाद हम चीन की जनसंख्या को क्रॉस कर चुके होंगे। और अगर हम साल 2050 का मामला अगर हम एक आकलन लें तो ये आकलन लगभग लगभग 166 करोड़ से ज़्यादा का है। यानी हमारी जो देश की जनसंख्या है वो इतनी तेज़ी से बढ़ रही है कि चीन को पछाड़ने के बाद जनसंख्या में हम बहुत जल्दी दुनिया पर भी काबिज हो जाएंगे। जो स्थिति है, प्रति मिनट लगभग 240 बच्चे, प्रतिदिन लगभग लगभग 60,000 से ज़्यादा बच्चे, तो भाई मृत्यु दर का आंकड़ा उससे 3 गुना कम। तो यहाँ पर निश्चित रूप से दिखाते हैं कि हम बात जरूर करते हैं 120 करोड़, 135 करोड़, पर स्थिति जो है वो हमारे देश की जनसंख्या 142 करोड़ से ऊपर जा चुकी है और लगातार बढ़ रही है। यहाँ पर मोहन भागवत के बयान की एक व्यवस्था यहाँ पर यह भी है कि जनसंख्या नियंत्रण की हम लोग बात करते हैं, जनसंख्या नियंत्रण कानून की हम बात करते हैं, जरूरी क्यों है? जरूरी यहाँ पर देखिए, उन्होंने तो एक समारोह में वहाँ पर संबोधित कर रहे थे, उन्होंने इस बात को कहा, पर इस बात के मायने बहुत महत्वपूर्ण हैं, क्योंकि अगर देश की जनसंख्या कम रहेगी तो निश्चित रूप से उस देश की विकास की गति उतनी ही तेजी से बढ़ेगी।
और जनसंख्या कम करना सभी वर्गों की जिम्मेदारी है, पर जब वर्ग जिम्मेदारी नहीं निभाते हैं और जब लोग जिम्मेदारी नहीं निभाएंगे तो कहीं ना कहीं वो जिम्मेदारी सरकार को निभानी पड़ेगी कानून के माध्यम से। जब कानून बन जाता है तो उस कानून का अनुपालन करना देश की जनता का कर्तव्य है। संविधान के हिसाब से जो कानून बनते हैं उसको आपको फॉलो करना ही पड़ेगा और ये व्यवस्था कई कानूनों में लागू भी हुई। सबसे महत्वपूर्ण बात यहाँ पर यह भी है कि लोग इन बयानों को दूसरी तरह से देख रहे हैं। विपक्ष कह रहा है कि यहाँ पर किसी को टारगेट किया जा रहा है, तो यहाँ टारगेट करने की बात नहीं, क्योंकि उन्होंने स्वयं कहा, इस बात को कहा है और बयान दिए हैं कि महिला सशक्तिकरण भी जरूरी है। और उन्होंने ये भी कहा है कि जो जनसंख्या नीति है वो सभी धर्मों पे समान रूप से लागू हो। उन्होंने किसी एक धर्म को या विशेष को लेकर ये बात नहीं कही है। पर विपक्ष का आरोप तो आरोप है और विपक्ष हमेशा ही बयान देता है। और चाहे संघ प्रमुख मोहन भागवत अभी 23 सितंबर को हाल में ही दिल्ली के अखिल भारतीय इमाम महासंघ के जो इमाम हैं मोहम्मद डॉक्टर सुहेब इलियासी, उनसे मुलाकात की। पुराना रिश्ता है और पुराना रिश्ता इसलिए है क्योंकि वो उनके पिता की पुण्यतिथि पे गए थे और जब उन्होंने उनको राष्ट्रपिता और राष्ट्र ऋषि की पदवी से संबोधित किया, उस पर ही बखेड़ा खड़ा हुआ। तो यहाँ पर आरोप प्रत्यारोप दौर चलते रहते हैं, पर जिस तरह से यहाँ पर जनसंख्या नियंत्रण की बात हुई है और देश के लिए बहुत ज़रूरी है। और निश्चित रूप से अब यहाँ पर व्यवस्थित ये भी ज़रूरी है कि अगर हम इस पर कोई चर्चा नहीं करेंगे तो कहीं ना कहीं देश के साथ न्याय नहीं है। चर्चा महत्वपूर्ण है। फिलहाल कुछ बयान सुनते हैं, चर्चा को आगे बढ़ाते हैं।
संख्या में प्रमाण का भी संतुलन चाहिए। हम भुगते हैं। जनसंख्या का असंतुलन हुआ तो 50 साल पहले उसके गंभीर परिणामों को हमने भुगता, और केवल हमारा ऐसा हुआ ऐसा नहीं, आज की तारीख में पूर्व तिमोर नाम का एक नया देश बना, दक्षिण सुदान नाम का नया देश बना, कोसोवो बना। जनसंख्या में पंथ संप्रदाय के प्रमाण में अंतर आने से नए देश बन गए, देश टूट गए। विदेशों के आक्रमण के कारण भी कुछ संप्रदाय हमारे यहां बन गए, हमारे ही लोग उस संप्रदाय में हैं, उनकी पूजाएं पंथ संप्रदाय विदेशी है, वो यहाँ के हैं। लेकिन जोर जबरदस्ती या छल कपट से, लालच से मतांतरण, ये सबसे बड़ा फैक्टर है। और जहां सीमा पार से घुसपैठ होती है वहां घुसपैठ से भी ये होता है। उस संतुलन का भी ध्यान रखना देश हित की दृष्टि से अनिवार्य बात है।
है कि अगर इस विषय पर चर्चा नहीं होगी तो कहीं ना कहीं जो व्यवस्थाओं को हम बेहतर करने का प्रयास कर रहे हैं उस पर कहीं ना कहीं एक रुकावट जरूर महसूस होगी। क्योंकि जनसंख्या नियंत्रण की बात केवल केवल मोहन भागवत ने नहीं कही है, इसके पहले उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ भी यार बोल चुके हैं कि जनसंख्या संतुलन करना बहुत आवश्यक है, जनसंख्या पर लगाम लगाना बहुत आवश्यक है। केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह भी कह चुके हैं। तो निश्चित रूप से यहाँ पर जनसंख्या को व्यवस्थित करने के लिए, संतुलित कराने के लिए कुछ ना कुछ नीति लानी बहुत ज़रूरी है। हालांकि मोहन भागवत ने जो बयान दिया है वो बयान के मायने अलग अलग हैं। बयान निश्चित रूप से देश के लिए है, पर बयान पर जिस तरह से विपक्ष के आरोप आ रहे हैं, एक बात स्पष्ट करता है कि अगर कोई भी बयान देश के लिए दिया जाता है तो कहीं ना कहीं विपक्ष का सीधा सीधा ये कहना होता है कि हर बयान को लेकर किसी विशेष वर्ग को यहाँ पर टारगेट किया जा रहा है। चाहे मदरसे के सर्वे की बात करें, चाहे पीएफआई पे कार्रवाई की बात करें, पर यहाँ पर विपक्ष का केवल एक ही एक आरोप रहता है कि यहाँ पर वर्ग विशेष को टारगेट किया जा रहा है। पर यहाँ पर जनसंख्या की जो बात कही है, जनसंख्या में सभी लोग हिस्सेदार हैं। ऐसा नहीं है कि किसी वर्ग विशेष की जनसंख्या है या सभी की जनसंख्या है, और जहाँ पर जनसंख्या बढ़ रही है उसके लिए ही ये नीति लाने वाली है। इसी के लिए इस तरह की बात की गई है और इसी के लिए यहाँ पर सरकार को अब सोचना चाहिए, प्रयास करना होगा, क्योंकि जब तक आप जनसंख्या पर नियंत्रण नहीं करेंगे विकास की गति को बढ़ाना मुश्किल है। खैर, इसमें डिबेट में चर्चा करने पर हमारे मेहमान जुड़ चुके हैं। नेता भाजपा से हमारे साथ यहाँ केसी भाई जुड़ेंगे, हिंदू पर्सनल लॉ बोर्ड से यहाँ पर जगदीश कुमार राज जी जुड़ेंगे, नागरिकता पार्टी ताहिर सिद्दीकी जी मौजूद हैं, आमिर साबरी भाई मुस्लिम स्कॉलर के रूप में हमारे साथ मौजूद हैं, गजेंद्र त्रिपाठी भाई सवर्ण महासभा से हमारे साथ मौजूद हैं और आम आदमी पार्टी के नेता के रूप में हमारे साथ नरेंद्र देव श्रीवास्तव मौजूद है। आप सभी मेहमानों का बहुत बहुत स्वागत है। तो यहाँ पर महत्वपूर्ण बात हमारे नेता भाजपा से रहेगी। किसी भाई, यहाँ पर भागवत जी बयान दिए हैं और उनका कहना है कि जनसंख्या नियंत्रण जरूरी है, संतुलन बहुत आवश्यक है और जनसंख्या नीति बननी चाहिए और सभी धर्मों पर समान रूप से लागू होना चाहिए। उन्होंने 4 से 5 बातें कही, महिला सशक्तिकरण की बात भी की, उन्होंने कहा, ये भी कहा कि विदेशी आक्रांताओं से थोड़ी जो जनसंख्या है वह संतुलित हुई है और निश्चित रूप से अब जब हमारा देश विश्वगुरु बनने की तरफ अग्रसर है तो कहीं ना कहीं अब इस पर विचार करना जरूरी है। विपक्ष का अपना आरोप है कि यहाँ पर केवल केवल वर्ग विशेष को टारगेट किया जा रहा है। कैसा देखते हैं आप इस बयान को?
देखिए, जहां तक जनसंख्या नियंत्रण कानून की बात है, और हमें लगता है जब भी इस तरीके का कानून आएगा तो देखिए, कानून जब भी इस तरीके का आएगा तो उसमें कुछ चीजें लागू होंगी, जैसे कि जो सरकारी सेवाएं हैं उसमें किसको महत्व दिया जाएगा, किसको नहीं महत्व दिया जाएगा, या जिनके 2 से ज्यादा बच्चे हैं तो क्या उनको सरकारी योजनाओं का लाभ मिलना चाहिए, इस तरीके के विषय आ सकते हैं लेकिन हमें लगता है कि जब भी इस तरीके का कानून आएगा तो कानून बिल्कुल थोपा नहीं जाएगा किसी पे, इस पे पूरी चर्चा होगी पक्ष विपक्ष की चर्चा होगी, सदन के अंदर चर्चा होगी और उसके बाद में ये कानूनी जामा पहनेगा इस तरीके का कानून जब भी बनेगा लेकिन जो विपक्ष है और जो खास करके वर्ग विशेष की सिर्फ राजनीति करते हैं देखिए राजनीति तो सार्वभौमिक चीज है, सबके लिए होती है और कोई भी व्यक्ति जब राजनीति में आता है तो ये कहता है कि भाई हम जनता की सेवा के लिए आए, वो ये नहीं कहता है कि हम वर्ग विशेष की सेवा के लिए आए तो जब जनता के लिए, जनता की सेवा के लिए आएंगे, वैसे भी आप कल को विधायक बनेंगे, सांसद बनेंगे या पार्टी के मुखिया बनेंगे और आपकी पार्टी सरकार में आती है, तो आप जो संविधान की शपथ लेते हैं, हम जो संविधान की शपथ लेते हैं वो यही लेते हैं कि भारत देश के हर एक नागरिक के लिए हम बिना भेदभाव के काम करेंगे तो जब भी जनसंख्या नियंत्रण का कानून आएगा और जो लोग इस तरीके की राजनीति वर्ग विशेष की करते हैं उनको तब तक तो पीड़ा है जब तक वो वर्ग विशेष की राजनीति करते हैं लेकिन कल को जब आप सत्ता में होंगे संविधान की शपथ लेंगे तब तो आप सबका साथ सबका विकास की ही लेंगे जो भारतीय जनता पार्टी लगातार काम कर रही है तो आपको आपत्ति किस बात की है?
जी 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 जी। जी, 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 जी। जी, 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 जी। जी, जी। जी, जी, जी। जी, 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 जी।
और वैसे भी आप देख लीजिए गौरव जी कि हमारे पास जो प्राकृतिक संसाधन है, जैसे पानी है, पानी हम बना नहीं सकते पानी हमारे पास प्राकृतिक रूप से जो मौजूद है उसी को फिल्टर करके उसी को हम अपने तरीके से इस्तेमाल करते हैं और इसी तरीके से हमारे पास जो पेट्रोलियम पदार्थ है, जो खनिज है, वो हम बना नहीं सकते हैं, वो हमारे पास प्रकृति में जो मौजूद है उनका ही हम उपयोग करते हैं।
जी जी, जी।
जो हमारे पास भूभाग है, जो जमीन है जिसपे हम खेती करते हैं या जिसपे हम निवास करते हैं, उसको हम खींच करके बढ़ा नहीं सकते हैं, बल्कि भूभाग जमीन हमारी जो खेती के लायक है या आवास के लायक लगातार कम हो रही है और हमारे वन क्षेत्र भी लगातार कट रहे हैं। आप देखिए कि गाड़ियां, हर एक कंपनी कितनी गाड़ियां बेचती है, उसके बाद में भी जब हम आप रिजर्वेशन कराने ट्रेन में जाते हैं तो कितनी लंबी वेटिंग की लाइन होती है, जबकि सरकार लगातार नई नई ट्रेनें हमेशा लागू कर रही है, ट्रेनों की संख्या बढ़ रही है, बस की संख्या बढ़ रही है, प्राइवेट वाहन भी बढ़ रहे हैं, उसके बाद में भी आवागमन की समस्याएं महिलाओं को, बच्चों को, हमको, आपको, बुजुर्गों को, सबको क्यों झेलनी पड़ती है?
बिल्कुल।
तो इस पे ध्यान देने की आवश्यकता है। इसका सबसे बड़ा कारण अगर कोई है तो वो आबादी ही है, क्योंकि हमारे पास अगर जो हमारी जमीन है, अगर हमारे पास 10 बीघे जमीन है और 5 बच्चे हुए, 2-2 बीघे जमीन बांटने में आई, अगली पीढ़ी के फिर 5-5 बच्चे हुए, तो क्या हुआ, कि जो है 25 बच्चे हो गए, अब 25 बच्चों में वो 5-5 बीघे जो 2-2 बीघे जमीन थी वो बटेगी तो कितनी कितनी आई।
जी।
तो इस तरीके से जो हमारे आय के स्रोत है वो भी घटेंगे, जो भूमि है वो भी घटेगी हिस्सेदारी की।
जी जी जी
तो संसाधन हमारे पास सीमित है और जो संघर्ष है वो बढ़ेगा, जाहिर सी बात।
जी जी ठीक है।
इसलिए आबादी जब नियंत्रित होगी तो हम अपने बच्चों को अच्छी शिक्षा दे सकेंगे, अच्छा रोजगार दे सकेंगे और हमारे जीवन का स्तर अच्छा होगा।
जी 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 ठीक है।
जो एक तरफ चाइना जो इतना डेवलप है वो आबादी को कम करने के लिए लगातार प्रयास कर रहा है और हमारे देश की आबादी लगातार बढ़ती जा रही है।
जी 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 बिल्कुल जी जी
तो मोहन भागवत जी की जो चिंता है वो सबके लिए है और जो कानून अगर बनता है तो कानून सबके लिए होगा, कोई ऐसा नहीं कि उसमें जाति छांट करके होगा, वो तो बच्चों के आधार पे होगा ना, वो इसके आधार पे नहीं होगा आप किस जाति के हैं।
जी जी सबके लिए बनेगा, जी जी। फिर दर्द क्यों हो रहा है? फिर दर्द क्यों है सबको? फिर विपक्ष को दर्द क्यों है?
देखिए, दर्द का सबसे बड़ा कारण गौरव जी, सबसे बड़ा कारण यही है कि जो लोग वर्ग विशेष की राजनीति करते हैं, संप्रदाय विशेष की राजनीति करते हैं, जाति और धर्म विशेष की राजनीति करते हैं, ऐसा नहीं कि वो नहीं चाहते, वो भी चाहते हैं कानून आए।
जी जी हम्म जी जी
व्यक्तिगत रूप से अगर उनसे पूछेंगे, उनके दिल से पूछेंगे तो वो भी चाहते हैं जनसंख्या नियंत्रण हो, लेकिन चूंकि राजनीति करनी है तो वो ऐसा बयान देंगे जिससे कि एक वर्ग विशेष को अपनी तरफ आकर्षित कर सकें कि नहीं नहीं ये तो आपके खिलाफ है और इसलिए इस कानून को हम लागू नहीं होने देंगे।
हाँ जी अच्छा जी जी अच्छा अच्छा
देखिए, सीए का इतना विरोध हुआ, सीए के आने के बाद इतने लंबे समय के बाद भारत देश से कौन सा मुसलमान जिसको देश के बाहर कर दिया गया?
जी हम्म
एक भी मुसलमान ऐसा है क्या जिसको देश के बाहर भेज दिया गया हो?
हम्म जी जी
जबकि जो सिविल अमेंडमेंट एक्ट था वो बाहर भेजने के लिए तो था ही नहीं, वो तो लाने के लिए था।
जी जी जी
किसके लाने के लिए था? कि हमारे भाई बहन जो ऐसे देशों में जहां पर वो प्रताड़ित हो रहे हैं या जहां पर उनकी संख्या बिल्कुल ना के बराबर है, अगर वो हमारे देश आना चाहें, देश की नागरिकता वापस लेना चाहें तो वो ले सकते हैं।
जी जी अच्छा जी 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 ठीक
इसलिए कानून था, किसी को भगाने के लिए नहीं था, लाने के लिए था।
ठीक है जी जी
वो भी किसके लिए? जो शोषित है, पीड़ित है और कभी भारत देश में रहे, भारत देश के नागरिक कभी रहे, किसी कारण से बाहर जाके बस गए और वो पीड़ित है, वो आना चाहते तो आ सकते हैं।
जी जी ठीक है ठीक है
सिर्फ इतना था। कितना हो हल्ला हुआ, विपक्ष ने कितना हंगामा किया, आखिर में जो प्रदर्शन था वो भी समाप्त हुआ और आज की डेट में उनके पास बताने के लिए कुछ नहीं है कि क्या एक भी आदमी को बाहर भेजा गया, नहीं भेजा गया।
जी जी जी
तो जो लोग सिर्फ धर्म और संप्रदाय की राजनीति करते हैं, सोचते हैं इसकी राजनीति करके दो चार विधायक हम ले आएंगे, तो वहीं तक वो सीमित रहेंगे।
ठीक है जी ठीक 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 है ठीक है ठीक है जगदीश ठीक है।
उनकी सोच जो है तुच्छ मानसिकता की है, उनकी सोच सीमित है, तो वो ऐसी ही बातें करेंगे।
जगदीश जी, आपको मेरी आवाज़ आ रही है?
भाई जगदीश जी क्या मानते हैं भाई, यहाँ पर जनसंख्या नियंत्रण के लिए नीति आनी चाहिए भाई? भाई अब देश जब विकास की पथ पर अग्रसर है तो कहीं ना कहीं जनसंख्या का रोड़ा बन रही है, तो समान रूप से सभी धर्मों को लेकर एक नीति बनानी चाहिए, आवश्यकता है अब, क्योंकि जो ग्राफ बता रहा है, जो आकलन बता रहा है कि 2030 में हम चाइना से आगे होंगे आबादी के मामले में और 2050 में हम 166 करोड़ की आबादी पहुंचेंगे, तो कहीं ना कहीं यहाँ पर आबादी को नियंत्रण करना जरूरी है। क्या मानते हैं जगदीश जी, आपकी राय क्या है?
166 करोड़, 166 करोड़।
जी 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 जी
जगदीश कुमार राज को समस्त देशवासियों को हिंदू पर्सनल लॉ बोर्ड के राष्ट्रीय अध्यक्ष जगदीश कुमार राज की ओर से जय श्री राम।
जी अच्छा ठीक है, नमस्कार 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 भैया, बताइए।
देखिए, सबसे बड़ी बात है गौरव जी, एक तरफा प्यार नहीं होना चाहिए।
जी अच्छा।
अगर सरकार जनसंख्या नियंत्रण कानून ला रही है, अच्छी बात है, उसका समस्त हिंदुओं को जो है उसका स्वागत करना चाहिए, मगर यह है कि एक तरफा प्यार नहीं होना चाहिए।
जी जी
अगर एक तरफा प्यार होता है तो हिंदुओं की आबादी जो है देश के अंदर घटती चली जाएगी और मुस्लिमों की एक दूसरे समुदाय की जो है आबादी बढ़ती चली जाएगी।
प्यार समझ नहीं, आपका प्यार समझ नहीं पाया जगदीश भाई, क्या प्यार बता रहे हैं आप, किस तरह के प्यार की बात कर रहे हैं भाई आप?
देखिए, प्यार की अगर हम बात करें, एक तरफा प्यार की बात करें कि ये सारा बोझ जो है जनसंख्या नियंत्रण का जो है हिंदुओं पे ही नहीं लादना चाहिए, दूसरे समुदाय को भी देखना चाहिए।
जी अच्छा
मान के चलो हिंदू अपनी आबादी कम करता चला जाए और मुस्लिम समाज जो अपनी आबादी बढ़ाता चला जाए, तो फिर कहाँ से अनुपात, जनसंख्या अनुपात जो है मुस्लिमों का बढ़ जाएगा, हिंदुओं का घट जाएगा, तो फिर क्या होगा, देश का बंटवारा होने पर नौबत आ जाएगी।
अच्छा,
क्यों? हाँ, क्योंकि जिसकी आबादी ज्यादा होगी वो अपना अधिकार मांगने का शुरू कर देगा।
तो ये इसी तो नीति लाई जाने की बात चल रही है यहाँ पर, एक नीति आएगी सभी धर्मों पर लागू होगी, फिर क्या दिक्कत है?
दिक्कत यह है कि मानने वाला कौन है। सबसे बड़ी बात है कि जनसंख्या नियंत्रण कानून लाने से पहले यह देखना होगा सरकार को कि कौन समुदाय मानेगा इस बात को।
आप मानोगे नहीं मानोगे? जी अच्छा
मान के चलो हिंदुओं ने मान ली, मुसलमानों ने नहीं मानी, तो उनकी आबादी बढ़ती चले जाए। हिंदू तो वैसे आज भी हम तो हमारे 2 पे निर्भर है, मुस्लिम जो है हम तो हमारे 10 पे निर्भर है, तो उनकी वैसे भी 6-8 बच्चे वैसे भी ज्यादा हैं, तो जनसंख्या नियंत्रण अनुपात की बात करें तो वैसे भी उनकी आबादी बढ़ जाएगी।
अच्छा अच्छा,
आपने कहा कि 2030 तक जो है हिंदुस्तान की जो जनसंख्या की आबादी है वो चीन से पार हो जाएगी।
हाँ बिल्कुल होगी, जो ग्राफ चल रहा है।
ये आंकड़ा तो अभी भी पार है, क्योंकि अभी भी कुछ मुस्लिमों की आबादी तो लिखित में सरकार की नहीं है, उनकी आबादी तो आज भी ज्यादा है।
हाँ अच्छा
2030 की तो बात बहुत दूर रही, अभी तो 8 साल लगे, 8 साल में उनकी आबादी कहाँ पहुंचेगी।
अच्छा अच्छा,
हिंदुओं की आबादी घटती जा रही है, हिंदू जो है सिर्फ कमाने में लगा है, कमा भी अच्छा नहीं पा रहा। जनसंख्या नियंत्रण वो सरकार से पहले खुद ही कर रहा है, सरकार को जगाने की जरूरत ही नहीं है।
तो क्या चाहते हैं आप, क्या क्या चाहते हैं, क्या बने, इनकी आबादी रुकवा दी जाए?
इन पर इनके लिए कानून आएगा, आपके लिए कानून नहीं आएगा, क्या मानते हैं आप भाई?
जी,
आपकी मांग क्या है?
कानून सबके लिए आना चाहिए, मगर सख्ती से पालन कराने की सरकार को जिम्मेदारी होगी।
अच्छा अच्छा
मान के चलो हिंदुओं ने कानून का पालन किया, मुसलमानों ने नहीं किया, तो जनसंख्या किसकी बढ़ेगी, हिंदुओं की या मुसलमानों की?
अच्छा अच्छा, ये आप क्यों कह रहे हैं मुसलमान पालन नहीं करेंगे?
आप बताइए मुझे।
ये क्यों कह रहा है कि मुसलमान कानून का पालन नहीं करेंगे?
कितने दिन में पालन करेंगे? जब तक तो 6-6 बच्चे पैदा और कर लेंगे, जब तक कानून आएगा उनका अनुपात कहाँ तक पहुंचेगा, आप बताइए मुझे।
अच्छा अच्छा, ठीक है। अच्छा, तो आप
हिंदुओं के 2, मुस्लिमों के 10 है, तो 10 का अनुपात और 2 का अनुपात लगाइए, कितने बच्चे हो गए?
ठीक है।
8 तो वैसे भी एक्स्ट्रा बढ़ते जाएंगे। अगर 4 साल बाद भी, 5 साल बाद भी अगर कानून पालन कराया जाए तो क्या होगा?
अच्छा
उनकी आबादी तो वैसे ही बढ़ती चली जाएगी।
अच्छा, तो आपको ये लग रहा है कि मुसलमान की आबादी बढ़ जाएगी, हिंदू कम हो जाएगी।
हिंदू महिला तो वैसे ही बच्चे पैदा नहीं करने से डरती है, मुस्लिम महिला तो आज भी इतने बच्चे पैदा करती है। हाँ बिल्कुल हो जाएगी।
अच्छा,
आप 2030 की बात कर रहे हैं, ये तो 25-26 में हो जाएगा और अभी भी आबादी
तो कैसे नियंत्रण लगाया जाए, कैसे किया जाए इसको भाई, आपकी क्या राय है?
मेरी ये राय है, समस्त हिंदुओं की ये राय है, अगर कानून आए तो सबके लिए आए, सख्ती से पालन कराया जाए। अगर हिंदुओं के लिए 2 बच्चों का कानून है तो मुस्लिमों के लिए भी 2 बच्चों का कानून होना चाहिए, सबके लिए होना चाहिए।
हाँ ठीक है ठीक है,
ये नहीं है कि हिंदुओं पे सख्ती की जाए, हिंदुओं पे ही कानून का बोझ डाला जाए, ना कि किसी दूसरे समुदाय पे।
बहुत दर्द है भाई, बहुत दर्द है। ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। आमिर भाई, भाई कैसे देखते हैं जैसे जैन साहब की बात को और जगदीश जी की बात को? भाई कह रहे हैं पालन नहीं करेंगे और कठोरता से लागू कराया जाए, 6-6 8-8 बच्चे होते हैं, कैसे इनकी आबादी बढ़ती चली जा रही है, कैसे देखते हैं भैया आप इनको?
बहुत शुक्रिया गौरव जी।
जी।
ये एक राजनीतिक मुद्दा है, पहली बात तो आप ये समझिए।
अच्छा।
दूसरी बात, मैं आपके चैनल के माध्यम से एक आपसे ही डिमांड करना चाहते हैं, मांग करना चाहते हैं कि कभी कभी कानून व्यवस्था पे भी एक डिबेट करा लिया करिए।
जी। जी।
तब जब से ये कमिश्नरी लागू हुई है, तमाम अपराधी थानों में अपराध पनप रहे हैं, तमाम थानेदार थानाध्यक्ष अपने नए नए अपराधियों को जन्म दे रहे हैं और अपराधियों के गले भैया डाल के घूमते हैं।
अच्छा। हम्म
ये वो कड़वा सच है जो आप अगर एक मोटरसाइकिल लेकर के अगर थाने थाने निकल जाएँ तो आपको सारी सच्चाई सामने आ जाएगी।
हम्म जी।
बाकी रहा जहाँ तक भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता जी के और जगदीश राज जी के बयान की, तो मैं एक बात बता दूं, ये इनके बयान सिर्फ और सिर्फ गुमराह कुन है।
अच्छा।
भारतीय जनता पार्टी के तमाम बड़े नेता, साक्षी महाराज हों चाहे प्रज्ञा ठाकुर हो, ये तमाम बयान दे चुकी हैं कि आप लोग 10-10 12-12 बच्चे पैदा करिए।
हाँ। अच्छा।
हाँ देखिए, मुसलमानों की आज भी आबादी 1/3 ही से भी कम है, आप देख लीजिए।
अच्छा।
और इधर 2001 से 2011 का आंकड़ा ले लीजिए तो 7.4% आबादी मुसलमानों की घटी है, बढ़ना तो छोड़ दीजिए।
जब
अरे आबादी कहाँ से घट रही है, आबादी तो बढ़ रही है।
आबादी की बात जहाँ तक अरे यार जगदीश जी सुन लीजिए, सुन लीजिए, आपको बहुत खामोशी सुना, आप भी सुन लीजिए।
सुन लो जगदीश सुन लो। जी।
और जहाँ तक बात रही कानून की, तो ये कानून इंदिरा जी बहुत पहले ला चुकी थी, हम दो हमारे दो, और ये कानून लागू है।
अच्छा। जी।
लेकिन कितने लोगों ने अमल करा आप बता दिए। सन 80 की जनगणना, चाहे हिंदुओं की हो चाहे मुसलमानों की हो, देखिए ये कानून कितना भी खतरनाक लिया है, लेकिन इसका हमें स्वयं पालन करना पड़ेगा।
जी। जी। जी।
जब तक हम अपने ऊपर लगाम नहीं लगाएंगे अपने ऊपर रोक नहीं लगाएंगे, चाहे वो हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो, ईसाई हो, कोई मतलब इसका है नहीं।
अच्छा। बिल्कुल जी।
कानून बहुत है, 302 की भी सजा है, 307 के भी है, लेकिन तमाम कानून होने के बाद क्या हत्याएं नहीं होती हैं?
जी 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 बिल्कुल होती है
क्या हत्या का इरादे से गोली नहीं चलाई जाती है, या चोरी नहीं होती है, कि डकैत?
जी।
सारे कानूनों के बाद सब कुछ हो रहा है गौरव जी।
जी
तो कुल मिलाकर के हमें अपने आप में अगर नियंत्रण नहीं कर पाएंगे तो गौरव जी कोई भी कानून ले आइए, कितना सख्त ले आइए, होने वाला कुछ नहीं है।
जी
और बाकी जितने बयानात हैं ये सिर्फ और सिर्फ गुमराह कुन है, जनता को भ्रमित करने के हैं।
जी
बात रोजगार की हो नहीं रही है, बात विकास की हो नहीं रही है, बात शिक्षा पर हो नहीं रही है, और अपराध का गिराफ की स्थिति है जब से कमीशन लागू हुई है।
अच्छा जी
मैं फिर बता दूं गौरव जी, पुलिस बेलगाम हो चुकी है।
जी जी जी
तमाम जिनके थप्पड़ मारने की भी स्थिति नहीं है उन पर पास्को एक्ट जैसे पुलिस मुकदमे लगा रही है।
हाँ
तीन और आप बड़ी कमाल की बात है गौरव जी, मैं आपके स्पष्ट कर दूं कि पुलिस जब भी पकड़ती है डकैती की योजना बना रहा होता वो आदमी, और बंद करती है एक तमंचा एक कारतूस में।
जी जी
अब बताइए ये विडंबना क्या है जी, स्थिति है, इसको क्या कहिएगा आप बताइए।
जी
अजीब विडंबना है कि एक तमंचा एक कारतूस में पुलिस उसको बंद कर रही है जो डकैती की योजना बना रहा होता था। आप समझिए उच्च अधिकारी सब जानते हैं, ये सारा फ्रॉड जानते हैं पुलिस का, लेकिन कार्रवाई नहीं करते हैं।
जी जी जी
जब भी 5 पुड़ियों में पुलिस बंद करती है तो झूठा बंद करती है, एक तमंचा एक कारतूस में बंद करेगी, झूठा बंद करेगी।
जी जी
और सारे उच्च अधिकारी जानते हैं कि ऐसा नहीं जानते हैं, लेकिन उनके ऊपर कोई अपने अधीनस्थों पर कार्रवाई करना पसंद नहीं करते हैं।
जी जी अच्छा
अगर उनकी शिकायत करी जाती है तो जो अधीनस्थ उनके बता देते हैं उसी को वो सब कुछ मान ले, बिल्कुल ऐसे मानते हैं।
जी जी। पर आमिर भाई, यहाँ पर जगदीश भाई क्यों कह रहे हैं कि हिंदू पालन करते हैं, मुस्लिम पालन नहीं करते हैं?
देखिए ये इनकी सोच है, बिल्कुल सोच है, और बड़ा ये अपनी बात से भ्रमित कर रहे हैं दूसरों को।
अच्छा अच्छा
ऐसा नहीं कि हिंदुओं के बच्चे नहीं होते हैं।
ये भ्रमित करने वाली हिंदू तो आजकल पहले से इसको मानते चले आते हैं, हम तो हमारे तो होते हैं।
अरे लालू जी के बच्चे कितने बता दिए, योगी जी भाई बहन कितने बता दीजिए। अरे सुन तो लीजिए जगदीश जी, हमें आप ज्ञान ना दीजिए, आप पहले अपने नेताओं को अंदर झांक लीजिए कि किसके कितने बच्चे हैं, मुसलमानों को छोड़ दीजिए, समझे आप।
हम्म हम्म
40 करोड़ की आबादी मुसलमानों की, 90 करोड़ आज भी हिंदुओं की आबादी है।
ये ज्ञान देने वाली बात नहीं है, ये हकीकत है।
जी
अरे जगदीश राज जी, 90 करोड़ हिंदुओं की आबादी है, और बकौल गौरव जी के 100 करोड़ से ऊपर हो चुकी है आबादी, और मुसलमान वही 40 पर टिका हुआ है। कौन सी गलत फहमी आप पाले हुए हैं? मेरी समझ से परे है ये बात।
गलत फहमी वाली बात नहीं है, ये बात हकीकत है। जितनी तेजी से आबादी बढ़ रही है,
अरे बढ़ तो सबकी रही है, ये खाली मुस्लिमों का ठेका लिए हुए हैं, बताइए तो सही।
मुस्लिमों का ठेका लेने वाली बात नहीं है,
अरे जगदीश
गौरव जी,
बात जनसंख्या नियंत्रण कानून की बात हो रही है, आबादी की बात हो रही है, अनुपात को देखिएगा।
राज जी, ये धार्मिक उन्माद से बाहर आइए, कुछ देश के लिए करिए, नहीं धार्मिक उन्माद से बाहर निकलिए, कुछ देश के लिए करिए।
लेता हूँ जन भाई, लेता हूँ आपको।
धार्मिक वाली बात नहीं है, चिंता का विषय है देश के लिए।
जरूरी नहीं है कि हिंदू मुस्लिम करके राजनीति चल पाइए।
हाँ
आपको अच्छा काम करिएगा तब भी लोग जान लेंगे, ऐसा नहीं कि नहीं जानेंगे।
जी
अच्छा बुरा बात ही नहीं हो रही है यहाँ पर, तो
जो काम यहाँ करता है उसे लोग जानते हैं।
ठीक है,
जनसंख्या की बात हो रही है।
जगदीश जी, जो लोग काम करते हैं उन्हें लोग जानते हैं।
चलो ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक ठीक है ठीक है ठीक है
रिक्शे वाले कोई गाली नहीं देता, गाली वही खाता है जो काम करता है। आप काम करिए, समाज आपको पहचान लेगा।
ठीक है ठीक है,
जरूरी नहीं कि हिंदू मुस्लिम कर रही है आप भी।
चलो ठीक है ठीक है। ताहिर भाई, ये यहाँ पर नियंत्रण की बात चल रही है और कहा जा रहा है कि वास्तव में विकास चाहिए और सभी चीज़ों की उपलब्धता चाहिए, क्योंकि कुछ संसाधन केसी भाई बताए हैं वो निश्चित है, प्राकृतिक है, और अगर आबादी बढ़ती रहेगी तो निश्चित रूप से यहाँ पर दिक्कतें आएंगी। तो यहाँ पर जनसंख्या नियंत्रण कानून जो नीति की एक जो चर्चा शुरू हुई है वो कहाँ तक सही है, क्या मानते हैं, होनी चाहिए और किस तरह होनी चाहिए?
आरएसएस चीफ ने जो बात कही है, पहली बात तो यह है कि उनका कहना कुछ है और उनके मानने वाले लोगों का कहना कुछ और है।
जी, अच्छा, अच्छा,
साध्वी प्रज्ञा और साक्षी महाराज जैसे लोगों ने जो है आरएसएस से बिलोंग करते हैं, वो जो है ज्यादा बच्चों के पक्षधर हैं और कहते हैं ज्यादा बच्चे पैदा करिए, एक देश के लिए दीजिए, एक जो है वकील बनाइए, एक सरहद पे भेजिए और एक हिंदू राष्ट्र बनाने के लिए जो है एक को समर्पित करिए।
जी, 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 जी,
तरह तरह की बातें करते हैं।
जी,
देखिए, जनसंख्या विस्फोट देश के लिए घातक है, इसमें कोई दो राय नहीं।
जी,
लेकिन ये जो शगुफा बीच बीच में छोड़ा जाता है, ये सिर्फ जो है माहौल को गर्म करने के लिए किया जाता है।
जी,
कोई ना इस पे नीति बनाना चाहता है और ना ही उसकी नीयत साफ है।
अच्छा, अच्छा,
क्योंकि जनसंख्या नियंत्रण पर अगर कोई कानून बनाया जाएगा तो सिर्फ इसमें मुसलमान इफेक्टेड नहीं होगा, क्योंकि मुसलमान जो है कोई उसकी ही खाली जनसंख्या नहीं सबसे ज्यादा बढ़ रही है।
जी, अच्छा, जी।
ऐसा नहीं है कि बहुसंख्यक के बच्चे नहीं।
तो मुसलमान के लिए कहा ही नहीं है, वो सबके लिए बोले हैं, सभी धर्मों के लिए बोले हैं।
अरे भाई, लेकिन बहुसंख्यकों को मैसेज यही देना होता है कि जनसंख्या नियंत्रण का मतलब है कि मुसलमानों की जनसंख्या। बीच में एक भाई साहब कह रहे थे, ये नहीं वो कह नहीं रहे हैं, लेकिन आप एक बात आप समझिए कि ये अंदर से छुपा हुआ उनका सवाल है कि ये मुसलमानों के लिए ही है और मुसलमानों के अंदर एक डर पैदा करने के लिए और बहुसंख्यकों को खुश करने के लिए बात कही जाती है।
अरे ये तो उन्होंने कहा ही नहीं, कौन सा मैसेज की बात कर रहे हैं भाई आपके? अच्छा, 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 भाई ये बताइए
सिर्फ ये एक शगुफा है, एक नया शगुफा है।
ताहिर भाई, सर्वे होता है, पीएफआई में कार्रवाई होती तो हमेशा यही क्यों कहा जाता है कि डर पैदा करने के लिए? भाई बाहर कोई कार्रवाई हो रही है, कोई सर्वे हो रहा है, और अगर मोहन भागवत ने बात कही है संघ प्रमुख ने, तो ये क्यों मत सोचते हैं कि आप डर पैदा करने की बात कर रहे हैं भाई? ये कैसी सोच है भाई आपकी?
ये बहुत आता है, मुसलमान किसी से डरता ही नहीं है, ये सिर्फ बहुसंख्यकों को डराने के लिए करते हैं कि जो है जनसंख्या नियंत्रण कानून लाया जाए जिसमें मुसलमान कम बच्चे पैदा करेगा और कम बच्चे जब होंगे तो जो बहुसंख्यक है वो कभी अल्पसंख्यक न होने पाए, इस वजह से उसके सेफ्टी पॉइंट के लिए ये किया जाता है, उनके अंदर डर पैदा।
अच्छा, अच्छा, जी, हाँ, अच्छा, तो आपको लग रहा है कि बहुसंख्यक अल्पसंख्यक हो रहा है क्या? आपको लग रहा है?
ये नहीं, ये मैसेज देना कोशिश कर रहे हैं, वो यही बस समझाने की कोशिश कर रहे हैं लगातार।
अच्छा, अच्छा, हाँ,
यही तो कह रहे हैं कि जो है देश खतरे में है, देश की सुरक्षा का सवाल है, देश को बचाना है, देश के लिए ये करना है। लेकिन आप हमें जरा एक बात बताइए, भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, स्टेटों में भी सरकार है, सेंट्रल में भी सरकार है, तो इनको किसी ये किससे ये इनको किसी को से जो है पूछने की जरूरत है, क्यों नहीं ला रहे हैं?
जी, हाँ, जी, जी,
ले आए, सीए लिया है, एनआरसी लिया है, तीन तलाक का कानून लिया है और 370 को कर लिया।
अच्छा, हाँ जी,
अरे तो इस पे ये सिर्फ एक खाली बता रहा हूँ ना, ये वक्त टाइम पास करने के लिए, शगुफा पैदा करने के एक सिस्टम है और कुछ नहीं है।
हाँ, अच्छा अच्छा
कोई जनसंख्या नियंत्रण का कानून नहीं आने वाला भी।
अच्छा,
और ये कई बार जो है
पहले से
जो है
कई सालों पहले ये चीजें आती रही हैं और कभी पर इस पर जो है इम्प्लीमेंट नहीं हुआ है।
जी,
इस वजह से मैं इसको बहुत सीरियस नहीं लेता।
अच्छा अच्छा, ठीक है, ठीक है। नरेंद्र भाई, भाई अपनी सोच हर आदमी की है, आप भी ये पार्टी के प्रतिनिधि हैं और क्या मानते हैं कि जो बात संघ प्रमुख मोहन भागवत ने कही है, क्या मायने उस बात के? भाई जनसंख्या बढ़ रही है सबको पता है, संसाधन कम हो रहा है सबको पता है, ये भी पता है अगर जनसंख्या लगातार बढ़ती रहेगी तो सबको रोजगार उपलब्ध कराना भी एक यक्ष प्रश्न बनेगा। तो किस रूप में देखते हैं भैया इस बयान को आप?
गौरव भाई,
जी
मैं तो पहले आपके चैनल को आपको नमस्कार करता हूँ।
जी
आज जो बातें हो रही हैं, लोग कह रहे हैं, मेरे आंकड़े के हिसाब से आज जनसंख्या 1,35,000 नरेंद्र मोदी जी कहते हैं कि देश की है।
जी जी, जी
1 करोड़, 1 करोड़
1 करोड़ 35, मतलब
एक अरब
135।
135 करोड़, हाँ हाँ हाँ
135 करोड़ की संख्या बताई जाती है। हमारे हिसाब से जो मैं देखता हूँ उत्तर प्रदेश में या अन्य जगहों पर जाके, तो आज करीब 175 करोड़ की पॉपुलेशन है,
जी जी जी, अच्छा
और जो कि खाते में नहीं है, आपके खाते पत्री में आपके कहीं नहीं लिखा है।
अच्छा, नहीं है, अच्छा, बहुत बढ़िया।
ठीक है,
नहीं बात बताइए किसी भाई, सुन रहे हैं आप? जी बताइए।
सुनिए, 175 करोड़ की मतलब जनसंख्या है, 1.75 करोड़ की।
अच्छा ठीक है,
102 करोड़ की जनसंख्या में आज क्या होगा देश की हालत।
जी जी
ये सन 80 में जब इंदिरा गांधी जी थी तब ये क्वेश्चन उठा था और नसबंदियां हुई, तो क्या हुआ, किसी ने क्या किया कुछ, उनकी सरकार चली गई इंदिरा गांधी की।
जी, अच्छा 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 अच्छा
इसके बाद फिर वो चलता रहा चलता रहा, सब लोगों ने पास किया कि भाई रे हम लाएंगे।
जी जी
आपने कुछ नहीं किया, केवल केवल भौकाल बना बना के हिंदू को मुस्लिम को लड़ाने का काम आप कर रहे हैं।
जी। अरे यहाँ कौन सी लड़ाई हो रही भाई?
नहीं हो रही ये लड़ाई है, ये लड़ाई है, इससे बड़ी लड़ाई कोई नहीं है कि आप बैठा के भाई ये हिंदू है, ये मुस्लिम है, इसके इतने बच्चे हैं, लालू के इतने बच्चे हैं, उनके इतने बच्चे हैं, मुस्लिम को 12 बच्चे हैं, हिंदू के 12 बच्चे हैं।
अच्छा अच्छा अच्छा, कौन सी लड़ाई हो रही है? हाँ हाँ हाँ
भाई ठीक है, सब लोगों ने किया।
हाँ,
हम ये कहते हैं कि आप देश को अच्छे ढंग से चलाना चाहते हैं तो चाहे हिंदू हो चाहे मुस्लिम हो, चाहे सिख हो चाहे ईसाई हो, हर धर्म को आप पे अब से कम से कम बैन लगा देना चाहिए कि भाई दो बच्चे से आप ना करिए।
अच्छा अच्छा, ठीक, तो वही तो बात कही है उनने।
हाँ, तो वही चीज मैं कह रहा हूं ना आपको, वही चीज कह रहा हूं।
हाँ, समर्थन करती है हमारी पार्टी।
नहीं, मगर आप क्या करते हैं कि आप डिबेट करेंगे, आप सब कुछ करेंगे।
हाँ, हाँ। अरे आप डिबेट थोड़ा बोले हैं भाई, वो तो सार्वजनिक रूप से बोले हैं जी।
नहीं आप हर जगह हर चैनलों पे यही सब आ रहे हैं, यही सब कि भाई मोहन भागवत जी ने ये कह दिया।
हाँ, अच्छा भाई, विषय तो सरकार, विषय देश का तो भाई लाना ही पड़ेगा डिबेट पे भाई, चर्चा बहुत जरूरी है भाई जी।
देखिए भाई तो ठीक है ना, मोहन भागवत ने ये कह दिया।
जी।
आपने अभी आज की घटना है कि आज जो है 3 साधु को जो है बेरहमी से मारा गया।
जी। हाँ।
अरे
आप बेरहमी से मारे, उसका क्या वही पालघर वाला जो हाल है, हाँ, तो वही हाल आज उस आदमी के साथ किया गया, मारा गया, पीटा गया, वो आज हॉस्पिटल में एडमिट है,
हाँ, मॉब लिंचिंग। हम्म। अच्छा। हम्म। हम्म।
बुरी तरह से मारा गया।
अच्छा।
तो क्या क्या कर रहे हैं गवर्नमेंट, क्या कर रही है बताइए ना हमको।
अच्छा। हम्म।
गवर्नमेंट कुछ कोई काम नहीं कर रही है, ठीक है, उसको देख रहे, तमाशा टीवी पे आया, हम लोगों ने देखा, भाई बात खत्म हो गई।
हाँ। अच्छा। हम्म। अच्छा।
अब इसके बाद जो है भाई पुलिस जांच करेगी, पुलिस क्या जांच करेगी भाई?
हम्म।
आपकी पुलिस, आपकी सब क्राइम इस तरह से बढ़ रहा है कि जिसका कोई हिसाब ही नहीं है।
जी। हाँ।
आप जो है भाई बाबा बुलडोजर महाराज, वो जो है किसी का देखे घर मकान है गिरा दो, हाँ गिरा दे रहे हैं, किसी का भी नहीं देखिए किसी का नहीं, मुस्लिम का मतलब मुस्लिम समाज
हाँ, किसी का भी गिरा दे रहे हैं, किसी का भी। क्यों कैसी भाई, ये क्या हो रहा भाई? जी। जी। अब मुद्दे पे आए, अब मुद्दे पे आए, मुद्दे पे आए, अब मुद्दे पे आए।
का सबसे पहले मकान उन्हीं का गिरता है।
हाँ। हम्म। हम्म।
आप जो है एक गैंगस्टर लगा दिए, आप जो है सारे
नरेंद्र भाई, गैंगस्टर किस पे लगती है?
भैया छोटे छोटे आदमियों में जो दो कौड़ी का
देखिए गौरव
जी।
आदमी है उसके ऊपर आप
जी।
जी, देखिए
गैंगस्टर लगा देते हैं।
जी।
आपने जो विषय रखा
आप जो है कट्टा रख के ये रख के,
जी। अरे मुद्दे पे आइए। आम आदमी पार्टी क्या रहा है?
और
आम आदमी पार्टी कह रहा है जो कि जनसंख्या नियंत्रण कानून है, इसकी शुरुआत होनी चाहिए, इसकी नीति बननी चाहिए, हाँ या ना, ये बताइए।
हम आपको ये बता रहा हूं कि आप जो है जो चीज मैं कह रहा हूं उसको गौर से समझिए आप कि है
मैं समझ रहा हूँ कानून व्यवस्था के अलग ये बात कही है, जनसंख्या नियंत्रण कानून की जरूरत है कि नहीं, ये बताइए।
नहीं, बिल्कुल जरूरत है।
बस खत्म।
मैं आपकी बात को डिनाई नहीं कर रहा हूं, जो आप कह रहे हैं हम उसको कोई डिनाई नहीं कर रहा, मगर ये खेल जो है आज सन 80 से इंदिरा गांधी जी जब थी तब से चला आ रहा है, और उसी नसबंदी में उनकी सरकार भी चली गई।
चलो ठीक है, ठीक। जी। जी। हाँ। अच्छा। अच्छा, तो क्या सरकार चली जाएगी क्या?
हाँ अरे भाई सरकार, अरे ये करके देखें, इनकी भी सरकार जाएगी, है इनकी भी सरकार जाएगी।
अच्छा। अच्छा, ठीक है जी, जवाब लेता हूँ जी, जवाब लेता हूँ। हो गया, हो गया, हो गया, हो गया। गजेंद्र भाई, भाई कैसे रूप में देखते हैं भाई, यहाँ पर सरकार चली जाएगी, यहाँ पर जरीश भाई बोल रहा है कि यहाँ पर मुस्लिम आबादी बढ़ाते हैं, आमिर भाई का अपना पक्ष रखना है, भाई क्या बोल रहे हैं?
देखिए, जब ऐसा है, जब राष्ट्रीय मुद्दे पर
जी। जी।
एक चुनी हुई सरकार चुप रहती है तो सामाजिक संगठन अपनी बात को कहते हैं।
जी। जी। जी।
मोहन भागवत ने वही बात कहा है जो एक सामाजिक संगठन को कहना चाहिए, क्योंकि एक
जी। अच्छा।
जी।
निष्क्रिय सरकार है जिसको इस पर कोई चिंता नहीं।
जी, अच्छा,
क्या देश के प्रधानमंत्री को आपने कभी इसके बारे में बात करते हुए सुना है?
जी।
कोई मंच हो देश का, बता दें आप।
अच्छा, अच्छा अच्छा,
गृह मंत्री की कोई बात हुई ऐसी? वित्त मंत्री ने कोई बात कहा है ऐसा?
अच्छा,
तो आखिर जब ये सरकारें चुप रहेंगी तो सामाजिक संगठन अपनी बात को कहेंगे, क्योंकि सामाजिक संगठन उच्च स्तर पे नहीं, धरातल पर, जमीनी स्तर पर आकर के कार्य करते हैं और सामाजिक व्यवस्था को देखते हैं कि आखिर संसाधन क्या है राष्ट्र के पास में और वह संसाधन कितनी जल्दी विलुप्त होने वाले हैं।
ठीक, दर जी बिल्कुल। जी बिल्कुल। जी जी जी
आज आप जिस राज्य में हम लोग हैं, उत्तर प्रदेश में, उत्तर प्रदेश के बहुत सारे जिले हैं जो कि सूखाग्रस्त हैं, जहां पर गायों को चरने के लिए दूब तक नहीं है, लोगों को पीने के लिए पानी नहीं है।
जी, जी, अच्छा, जी, जी,
तो संसाधन की व्यवस्था सरकार की जिम्मेदारी है, लेकिन कब तक?
जी जी, बिल्कुल सही बात है।
सरकार 2 लाख आवास का निर्माण करती है, जैसे 2 लाख लोगों को आवास मिलता है, 2 लाख लोग और भी लाइन में खड़े हो जाते हैं।
जी, तैयार हो जाते जी जी जी
ठीक है। पानी, अब आप देखिए नमामि गंगे योजना भारत सरकार की चल रही है, उत्तर प्रदेश के तमाम जिलों में इस योजना से लोग लाभान्वित हो रहे हैं, लेकिन रोज घर बदल रहे हैं, रोज नए घर बन रहे हैं, व्यवस्थाएं फेल हो रही हैं और आने वाले कल में निश्चित तौर से हमारा देश बहुत बुरी स्थिति से इस मामले में गुजरेगा, क्योंकि संसाधन के अभाव रहेंगे हमारे पास और हमारी भी हालत, हम लोग जहां आज के डेट में क्या सोच रहे हैं कि आने वाले 10 साल बाद, 20 साल बाद, 2 डिकेड के अंदर हम लोग भी एक महाशक्ति के रूप में दिखेंगे।
जी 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 जी।
लेकिन कब? जब हम संसाधन को समझेंगे कि हमारी लिमिटेशन ये है।
जब कुछ जी बिल्कुल। जी बिल्कुल।
आज हम आप ये देखो कि किसी वर्ग विशेष की बात हम न करें, क्योंकि उन्होंने जो बात कही वह एक सामाजिक संगठन के रूप में बहुत दूर तक सोचती है संघ, और संघ अपनी विचारधारा थोपने का भी प्रयास करती है।
जी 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 बिल्कुल। जी
ठीक है। मुस्लिम समाज के लोग यहाँ पर बैठे हैं, उन्होंने जो बातें कही हैं, आप लोगों से निवेदन है इस चीज को समझिए।
जी जी जी
संघ के पास एक डिजाइन है जो अप्लाई करती है अपने हिसाब से, और उसमें जो वह देखती है कि कौन किस समय उसके जाल में फंसेगा।
जी जी जी, अच्छा,
अब नंबर है मुसलमानों का, अब नंबर मुसलमानों का है, और अब संघ के जाल में मुसलमान आने वाले हैं।
लीजिए आमिर भाई, अच्छा, ये कौन सी बात है भाई, पहले ये बताइए।
ये है पॉलिसी।
यहाँ पर तो बोले सबके लिए लागू करने वाले भाई।
ये पॉलिसी क्या है? अरे मैं क्या आपसे बता रहा हूं, क्या संघ का जब स्थापना दिवस था, संघ ने जब जन्म लिया, उसके 50 बरस तक, 60 बरस तक आपने कहीं देखा कि उन्होंने मुस्लिम संगठनों को, मुस्लिम लोगों को जोड़ने का प्रयास किया?
जी जी जी, अच्छा, मिलने गए तो थे तो वहां पर बवाल होना शुरू हो गया भाई।
नहीं। उन्होंने सबसे पहले उन
गजेंद्र भाई मिलने जाते हैं तो बवाल होना शुरू हो जाता है।
मछलियों को, अरे मेरी बात सुनिए, राजनीतिक बात नहीं कर रहा हूं मैं आपसे, धरातल की बात कर रहा हूं आपसे।
जी जी जी।
संघ का अगला लक्ष्य मुसलमान है, अगला लक्ष्य मुसलमान है।
अरे आपने कहा ना मुसलमान जोड़ने नहीं जाते हैं। जी अच्छा
ये देश का मुसलमान भी जानता है, राजनीतिक दल के लोग भी जानते हैं, सामाजिक संगठन भी जानते हैं, ठीक है, क्योंकि वो इस चीज को जानते हैं।
अच्छा अच्छा जी
उन्होंने आप ये बताएं, उनकी भाषा शैली क्या थी?
जी अच्छा
उनकी भाषा शैली थी कि वह लोग जो कभी हिंदू थे
हाँ जी अच्छा
और आज उन्होंने दूसरे धर्मों को अपना लिया है, हम उनकी बात कर रहे हैं, ठीक है।
जी चलिए ठीक है जी अच्छा ठीक
उन्होंने कह दिया कि सबके सबके जीन की बात उन्होंने कहा कि सबकी जीन्स एक है।
जी अच्छा चल ठीक ठीक है जी
आप ये बताएं, अगर एक है तो आपको दिक्कत क्या है?
अच्छा
एक है लेकिन विचारधारा अलग अलग है।
अच्छा
आपके विचारधारा में जो लोग आना चाहते हैं उनके लिए आप शब्दों का प्रयोग बहुत आसानी से करते हैं और उस जाल में सभी लोग फंस जाते हैं, क्योंकि सरकार निष्क्रिय है।
अच्छा अच्छा जैसे जी जाल ठीक है ठीक ठीक है, हो गया हो गया गजेंद्र भाई हो गया। कैसी भाई, वो गजेंद्र भाई तो यार स्पष्ट बोल रहे कि जाल फंसा रहे हो आप लोग और लक्ष्य मुसलमानों को बनाया है और हमारे नेता आप बोल रहे हैं कि 175 करोड़ की आबादी हो गई है।
जी जी
भाई क्या कह रहे हो, क्या जवाब देंगे भाई? आमिर भाई का अपना कहना है।
देखिए, जी जी देखिए, सबके अपने अपने विचार हैं।
जी जी जी
और रही बात ये कि अगर जो है गजेंद्र जी ने एक बात कही है कि मुसलमान टारगेट हो रहा है, तो मैं उनकी बात को काट नहीं रहा।
हाँ जी
मुसलमान बिल्कुल टारगेट हो रहा है, लेकिन किस तरीके से टारगेट हो रहा है, आज हम नहीं चाहते हैं कि मुसलमान जिस दशा में आज से 20 साल पहले था, आज भी मुसलमानों की वही दशा रहे, वही दुर्दशा रहे, हम नहीं चाहते।
हाँ हाँ अच्छा जी जी अच्छा।
अब देखिए, जो संघ का एक संगठन है वो मुस्लिम मत सुन लीजिए, मैंने सबको सुना, धैर्य सुनिए।
जैन साहब, आपको भी 10 साल हो गई सेंटर में सरकार बने 9 साल, आपने भी तो कुछ नहीं किया। अफसोस तो इस बात का है।
जी जी
देखिए गौरव जी, सबको बंद करिए आप,
नहीं नहीं, कैसे बंद करिए,
जी बोल सुन लो वो
मेरी बात आने दीजिए, फिर मेरी बात आ नहीं पाएगी।
आप बोल रहे हैं सुन तो लीजिए।
जी
मेरी बात पूरी हो जाए फिर बोले कोई टिप्पणी करे।
नहीं नहीं, आप सुन, अरे जैन साहब सुन तो लीजिए, अरे जैन साहब सुन लीजिए।
हाँ
नहीं नहीं, मैं नहीं सुनूंगा, बिल्कुल नहीं सुनूंगा।
अरे आपने मुसलमानों की दुर्दशा की बात करी,
मैंने सबको सुना, मेरी बात को सुनिए।
हाँ
हम आपकी बात से सहमत हैं।
अब आप मेरी बात को सुनिए फिर जवाब दीजिए।
अरे हम आप ही की बात को बड़ा रख रहे हैं,
ऐसे नहीं चलेगा, ऐसे
हाँ
लेकिन आप बताइए, आपको भी तो केंद्र में 9 साल सरकार में हो गई, आपने मुसलमानों के लिए क्या कर दिया?
नहीं चलेगा, ये फांसीवादी विचारधारा नहीं चलेगी। आप बात सुनिए फिर बोलिए बीच में।
अरे जैन
बोल बोलो
गौरव जी देखिए, आप बंद करिए, नहीं
साहब, अरे सुन तो लीजिए भाई, आप नाराज ना होइए,
5 किलो अनाज
जी
मैं लॉग आउट हो जाऊं क्या?
अरे नाराज ना होइए, सुन
अरे हो गया
इनको चुप करिए,
लीजिए। अरे मैं आप ही की बात को बड़ा
हो गया
इनको चुप करिए।
कर रहा हूँ। अरे
जी
ये हो हल्ला करने वालों को चुप करिए, हल्ला
जैन साहब सुन लीजिए, अरे जैन साहब सुन
जी
बोलने वालों को बंद करिए।
लीजिए, चीखिए
जी
ये हल्ला बोल नहीं चलेगा,
चिल्लाइए नहीं,
जी
हल्ला बोल नहीं चलेगा।
नाराज ना होइए, सुन लीजिए।
जो भी आप बोल रहे हैं,
भाई हो गया
अरे जैन साहब सुन लीजिए,
मैं नहीं समझ पा रहा हूँ आप कौन बोल रहे हैं।
बस बस।
मैं नहीं जान पा रहा हूँ कि
जैन साहब सुन तो लीजिए।
आमिर भाई बोल रहे हैं, आमिर भाई बोल रहे हैं,
आप आमिर भाई बोल रहे हैं
जैन साहब हम आपकी
आमिर साबरी
कि ताहिर भाई बोल रहे हैं कि गजेंद्र भाई बोल रहे हैं।
बात को बड़ा कर रहे हैं, आप सुनना नहीं चाह रहे हैं।
जी जी
पहले बात सुनिए, तभी से बात करना सीखिए।
अरे हम आप, अरे आप ही को बात क्यों बड़ा कर रहे हैं?
अरे आमिर भाई सुन लीजिए सुन लीजिए सुन लीजिए सुन लीजिए, बोलिए
पहले तभी सीख लीजिए डिबेट की,
अरे
बोलिए आमिर भाई।
डिबेट पे बैठने का सलीका सीखिए।
तो तमीज आपको ही हम सिखा रहे हैं, आप सुन तो लीजिए।
पहले गंवार पड़ना बंद करिए, जाहिलियत बंद करिए अपनी।
अरे आपको ही तमीज बता रहे हैं, आपकी बात को बड़ा कर रहे हैं।
आप अपनी जाहिलियत अपने घर में रखिए, अपनी जाहिलियत आप बंद
आप खामखा में,
चलो ठीक है, ठीक है आमिर भाई,
करिए।
आप खामखा में इरिटेट
हमने सबको
आप
हो रहे हैं।
सुना,
आमिर भाई
अरे आप इरिटेट क्यों हो रहे हैं?
मैं पिछले 25 मिनट से, आधे घंटे से मैं डिबेट सुन रहा हूँ
आप बात तो सुन
जी, जी, कैसे भाई बोलिए, कैसे भाई बोलिए, जी, कैसे भाई बोलिए।
मैं सबको सुन रहा हूँ। से मैं सुन रहा हूँ मैंने सिर्फ उंगली उठाई, मैं किसी के बीच में बोला नहीं आपके बीच में भी नहीं बोला अब जवाब सुनिए आप, फिर आप सवाल करिए, मैं जवाब दूंगा।
जी, बोलिए। जी, बोलिए। बोलिए बोलिए, कैसे भाई बोलिए।
देखिए, आज से 20 साल पहले हमारे मुस्लिम भाइयों की क्या दशा थी कि सिर्फ पंचर की दुकानें थी, कि सिर्फ मैकेनिक की दुकानें थी। आज भारत देश के प्रधानमंत्री माननीय मोदी जी चाह रहे हैं सबका साथ सबका विकास योगी जी चाह रहे हैं सबका साथ सबका विकास अगर 5 लाख लोगों को आवास दिए गए तो उसमें सबसे ज्यादा संख्या मुसलमानों की।
जी, जी। जी।
अगर आयुष कार्ड बने हैं, 60% आयुष कार्ड के धारक हमारे मुस्लिम भाई बहन हैं।
जी।
तो ये कह देना कि मुसलमानों के लिए कोई योजना नहीं है,
डाटा कहाँ से है?
जी,
मुसलमान कोई विकास नहीं कर रहे हैं, ये गलत विचारधारा है। पहली बात दूसरी बात ये कि मैं उस पर आता हूँ जो आपने विषय रखा है, जो आपने विषय रखा है।
जी।
देखिए, हमने जो पहली टिप्पणी की, हमने जो पहली टिप्पणी की, हमने कहीं पे भी वहां पे हिंदू मुसलमान की ना बात तब की, ना मैं अब कर रहा हूँ।
जवाब जी।
आपने एक सवाल किया कि अगर कानून ये बनेगा तो कानून किस पे लागू होगा, किस पे नहीं लागू।
अच्छा,
उस पे अभी आमिर भाई ने भी टिप्पणी की और ताहिर भाई ने भी उस पर टिप्पणी की। आमिर भाई सीधे सीधे उसको ले गए लॉ एंड ऑर्डर पे।
जी।
ताहिर भाई ने कहा कि ये सब सिर्फ और सिर्फ बातें हैं, आपकी केंद्र में सरकार है, आपकी प्रदेश में सरकार है, आप लागू कर दीजिए।
जी।
देखिए, कोई भी चीज लागू होती है, देखिए मोहन भागवत जी उसको नहीं लागू कर सकते।
जी, जी।
बयान माननीय मोहन भागवत जी का आया है।
जी।
मोहन भागवत जी ने एक विचार रखा है कि वास्तव में आज से 20 साल के बाद, 30 साल के बाद देश की क्या स्थिति होगी और इसका आकलन ऐसा नहीं कि सिर्फ मोहन भागवत जी करते हैं, इसका आकलन हम सब करते हैं, अपने परिवार का भी आकलन हम लोग करते हैं कि हमारे घर का बच्चा बड़ा होगा, बीटेक में एडमिशन लेगा तो 5 लाख रुपए 10 लाख रुपए उसकी पढ़ाई पे खर्चा होगा, उसकी व्यवस्था हम कहाँ से करेंगे।
जी। जी। जी, जी।
घर की हमारे आपकी बेटी है, उसकी हम व्यवस्था करते हैं कि 18 साल की 20 साल की जब बेटी हो जाएगी उसकी शादी करनी है, हमारे पास बजट कहाँ से आएगा, क्या व्यवस्था करनी तो वैसे ही अगर मोहन भागवत जी ने एक राष्ट्र की चिंता की है कि इतने समय के बाद राष्ट्र की क्या स्थिति होगी, चाइना से ज्यादा हमारी आबादी होगी और हमारा भूभाग टोटल कितना है चाइना की अपेक्षा, 1/4 भी नहीं है हमारे पास जो भूभाग है चाइना की अपेक्षा, और हमारी आबादी होगी चाइना से ज्यादा।
जी। ज्यादा।
तो अगर उसकी उन्होंने चिंता की है और इस पे देखिए, इस पे किसी को घबराने की ना तो आवश्यकता है और ना तो परेशान होने की आवश्यकता है। और हम तो कहते हैं कि इस पे आमिर भाई को भी उतना ही चिंतन करना है और उस पे ताहिर भाई को उतना ही चिंतन करना है जितना केसी जैन को करना है, जितना गौरव भाई को करना है, जितना मोहन भागवत जी को करना है। क्योंकि अगर कोई समस्या आएगी उस समस्या से सबको झेलना पड़ेगा।
बोल रहा है,
भारत देश के अंदर अगर कोई समस्या आती है तो उस समस्या से सबको लड़ना पड़ेगा। और एक बात, अभी ताहिर भाई ने एक बात कही कि जो है आबादी अगर बढ़ रही है तो किसकी बढ़ रही है। जब हिंदू संगठन के जो जगदीश जी, उन्होंने एक बात कही कि एक वर्ग विशेष आबादी बढ़ाता है, हम लोग आबादी नहीं बढ़ाते, उस पर उन्होंने तर्क कुतर्क किया।
जी जी जी।
देखिए, भारत देश खंड खंड कैसे हुआ?
जी।
पाकिस्तान बटा, क्या भारत देश का हिस्सा नहीं था? और बहुत लंबा समय नहीं हुआ
अरे कहाँ चले गए जी
क्या मुद्दा है, क्या
अंग्रेजों से। नहीं, सुन लीजिए मेरी बात सुन लीजिए, कहीं
केसी जैन जी ये
कोई बात करने का
मैं नहीं जा रहा हूं, मैं बता रहा हूँ।
कितने बच्चे हैं
कोई मतलब नहीं, क्या डिबेट है?
आबादी के लिहाज से ही
आप बताइए ना।
ये संघ और मुस्लिम लीग की देन थी जो देश
पाकिस्तान का बंटवारा हुआ कि वो
केसी जैन जी
बटा,
पाकिस्तान में
जी
कोई मुसलमान नहीं
मुसलमानों
बताइए आपके कितने
चाहता
के लिए
बच्चे हैं
था देश बांटना।
पाकिस्तान और ये हिंदुस्तान,
जी
जैन साहब थोड़ा ज्ञान में
जो
और उसी तरीके से
इजाफा कर लीजिए।
आप समर्थन कर रहे हैं?
बांग्लादेश बटा।
जी
तो बांग्लादेश की आबादी और पाकिस्तान की जो 90% आबादी है, दोनों जगह मुस्लिम आबादी है।
जी जी अच्छा।
22 करोड़ आबादी पाकिस्तान की है और 17 करोड़ आबादी बांग्लादेश की है।
जी अच्छा।
अगर इसको जोड़ लें तो क्या भारत देश से अलग की आबादी है क्या ये मुसलमानों की आबादी?
जी
आप कह रहे हैं मुसलमान कितना बड़ा।
जी
और एक चीज है, बात हो रही है परसेंटेज की, किसका कितने परसेंट आबादी की ग्रोथ है और किसकी ग्रोथ घटी।
जी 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 जी
मैं आपको बता दूं, जो राष्ट्रीय आंकड़ा है
ठीक है,
जैन
1.94% ये हिंदुओं की आबादी का बढ़ने का आंकड़ा है,
में क्या
जी
और मुसलमानों की जो ग्रोथ रेट है आज भी 2.36 है।
जी जी जी
तो ग्रोथ रेट किसकी ज्यादा है?
अच्छा।
इन्होंने बात छेड़ी, इसलिए मैं कह रहा हूं, मैं इस पर टिप्पणी नहीं करना चाहता था बिल्कुल, लेकिन
अच्छा। अच्छा।
आपको सही जानकारी नहीं है जैन साहब, फिर
आमिर भाई ने और ताहिर भाई ने जो बात
जी
नहीं, कोई
कही उस
जी
जानकारी नहीं आपको, ये फिर से
पे देखिए, आप
जी
लफाती कर रहे हैं आप बैठ करके
जो भी बात
जी
फर्जी,
करें तथ्यों पे बात करें,
जी
कोई तथ्यों पर आपके पास तथ्य नहीं है बात करने के।
चीखे चिल्लाइए मत।
जी जी
देखिए, चीखे चिल्लाइए मत, तथ्यों पे बात
नहीं, मैं सही कह रहा हूँ, आप ये
जी
करिए, आंकड़ों पे बात करिए और देश के
फर्जी आंकड़े लेके बैठे हैं, झूठे आंकड़े।
जी
नहीं, झूठे आंकड़े लेके बैठे, इसका कोई मतलब नहीं है।
विकास में सहायक बनिए। देश के आप कहीं इसी देश का खाते हैं,
जी
आप बात ही नहीं
इसी देश का खाते
वीडियो चलेगी।
तथ्यों पर कर रहे हैं, आप लफाती कर रहे हैं केवल खाली।
यही मरना है, यही जीना है, यही मरना है, यही लड़ना है।
जी जी
इसलिए देश के बाहर की मत सोचिए, जो सोचिए राष्ट्र हित
ठीक है, ठीक है,
अरे देश के बाहर की तो आप बात करने लगे, हम तो देश के अंदर की बात कर
को ध्यान में रख करके सोचिए।
ठीक है, ठीक है।
रहे थे भाई।
जगदीश भाई कुछ बोलना चाह रहे हैं आप? जगदीश राज जी
अरे मैं बोलना चाह रहा हूँ गौरव जी,
देखिए केसी जैन साहब जो है घुमाने की बात कर रहे हैं, पाकिस्तान की आबादी की बात कर रहे हैं, बांग्लादेश की आबादी की बात कर रहे हैं, ठीक है।
बोलिए बोलिए। अच्छा, अरे वो बता रहे हैं आपको आबादी है। हाँ
सबसे पहली बात है इन्हें घुमाना नहीं चाहिए, अपने देश की आबादी की बात करनी चाहिए।
कर लीजिए, आप कर लीजिए भाई।
देखिए अगर देश की जनसंख्या बढ़ती है तो इसमें बुराई वाली क्या बात है।
हाँ
पाकिस्तान कितना छोटा देश है, मगर किसी भी चैनल पे जो है जनसंख्या नियंत्रण को लेकर बात डिबेट नहीं होती देखी कभी भी।
अरे आप जी आप छोड़ दिए पाकिस्तान को, हिंदुस्तान की बात कर रहे हैं। जी जी
मगर सिर्फ जो खुजली जो है देश के अंदर जो है ना, वो जनसंख्या नियंत्रण की वो सिर्फ हिंदुस्तान में ही है, पाकिस्तान में नहीं है।
जी
कितना छोटा देश है, उसके पास कितना एरिया है,
ठीक है, ठीक है, हो गया हो गया। अरे मुद्दे की बात
अरे
ठीक है,
आइए,
जगदीश जी हिंदुस्तान में लौट आइए, पाकिस्तान छोड़ दीजिए भाई।
एक
छोड़ दीजिए। हाँ
नहीं, मैं ये कह रहा हूं ना,
उत्तर प्रदेश के बराबर उसका एरिया है, ठीक
जी
जब मुसलमानों की आबादी बढ़ी तभी बंटवारा हुआ।
है। मगर यह उनको दिक्कत जो है
जी
बंटवारा क्यों हुआ देश का?
हिंदुस्तान में ही है, पाकिस्तान की आबादी
जी
देश का बंटवारा तो हिंदू मुसलमान के आधार पे हुआ ना।
से बढ़ रही है, मगर वहां पे कोई भी चैनलों पे कोई डिबेट नहीं होती जनसंख्या को
ये आप भला, आप बहुत नया ज्ञान
पाकिस्तान क्यों बटा,
लेकर, मगर
लेके आए हैं फिर।
जी
डिबेट
अरे जैन साहब
बांग्लादेश क्यों बटा?
हिंदुस्तान में होती है।
आपको नया ज्ञान मिल गया कहीं
और आज भी मुसलमानों की
यहाँ पे
से क्या?
ग्रोथ रेट 2.36
जनसंख्या नियंत्रण आना चाहिए,
नहीं, कौन से ज्यादा
है।
चाहे हिंदुओं की आबादी,
नहीं, आप बताइए, उस टाइम जब
आज भी मुसलमानों की
चाहे देश
देश आजाद हुआ है
ग्रोथ रेट
का फिर से बंटवारा हो जाए, मगर
तो बराबर की संख्या थी, कोई बराबर नहीं था।
1.5 गुना,
जो
जी
हिंदुओं की
आप कह रहे हैं
वो यहाँ आएगा।
आबादी से 1.5 गुना
अगर
जनसंख्या कहाँ से बढ़ गई थी
है
है
जो बंटवारा
मुसलमानों की ग्रोथ रेट।
तो उसको सख्ती से पालन करना
हो गया?
आबादी
बंटवारा मुद्दों
चाहिए।
मुसलमानों की 1.5 गुना है।
पर हुआ था।
सभी को सख्ती से पालन
आप गुमराह ना करिए,
जी
कराना चाहिए, वो सभी के लिए समान रूप से लागू होना चाहिए, ना
बंटवारा मुद्दों पर हुआ था,
जी,
कि किसी एक विशेष जाति धर्म पे चाहिए।
खाली लफाजी में कुछ नहीं होता था।
मुसलमानों की ग्रोथ
अरे थोड़ा पढ़
वो सबके
रेट हिंदुओं से
लीजिए, लिख
सबको
1.5 गुना है,
लीजिए, अरे बुजुर्गों से भी सुन लीजिए,
सख्ती से पालन कराना चाहिए।
1.5 गुना।
बुजुर्गों की सोबत में बैठ लिया करिए भाई, तो थोड़ा सही ज्ञान मिलेगा आपको।
चलिए ठीक है।
आप ज्ञान मत दीजिए,
क्या ज्ञान मिलेगा?
नहीं, हम
बुजुर्ग अच्छे थे,
यहाँ जाहिलियत मत दिखाइए अपनी, यहाँ जाहिल लोगों की
ज्ञान नहीं दे रहे, मैं तो आपको मशवरा दे रहा हूँ,
बुजुर्ग साथ ही साथ
आवश्यकता नहीं है।
मैं ज्ञान नहीं दे रहा हूँ, मशवरा दे रहा हूँ कि
जो आज की युवा
जो
बुजुर्गों की सोबत
पीढ़ी है ना, वो आज
आबादी है, आबादी का
बैठ लिया करिए,
जगदीश भाई अभी आपकी लेता हूँ,
परसेंटेज क्या है बताइए
सही ज्ञान मिलेगा आपको।
जगदीश भाई आपकी बात लेता हूँ अभी।
आप बताइए, आप बताइए आबादी का परसेंटेज
उसकी
1947 में
क्या है?
जी
देश की
बुजुर्ग अच्छे थे।
हिंदुओं की और मुसलमानों की आबादी का
संख्या
आप अपने दादाजी वगैरह से पूछिए,
परसेंटेज क्या है?
ये बताइए
गाँव के
जो ग्रोथ
ना,
बूढ़े बड़े बुजुर्ग लोग
रेट है वो क्या है बताइए आप?
1947 में देश की संख्या किसकी थी?
बारी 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 बोले, बारी बारी से, बारी बारी जी।
ग्रोथ रेट क्या है बताइए आप?
मगर सिर्फ
अरे ग्रोथ रेट 2001 से 11
जैन साहब,
हिंदू ग्रोथ रेट
की आपने,
डाल दी
बताइए क्या है?
अरे यही तो मैं कह
गई कि हम तो हमारे
क्यों
रहा हूँ, जरा आंकड़ा
दो बच्चे उन्हीं को लेके
जाहिलियत की बात करते हैं?
पढ़ तो लीजिए कि जैन साहब
कामयाब बनाएंगे।
क्यों जाहिलियत की बात करते
मुस्लिम ये बात
37 करोड़ था,
7.4%
हैं? अगर
नहीं सोचता कि वो
आबादी घटी है,
कानून आता है क्या आपत्ति है
कितने बच्चे
37
आपको?
ब्राह्मणों
पैदा कर रहा है, उनके
करोड़।
की आबादी 3.5%
रोजगार,
अगर कानून आ जाए
बढ़ी है।
हाँ,
क्यों आपत्ति है आपको?
उनके भविष्य के लिए
जैन साहब आपकी आबादी बढ़ी 3.5%, आप हमें समझा रहे हो,
अल्लाह की देन है, मुसलमानों के बच्चे पैदा हो तो अल्लाह की देन
ये समझते
जाने कहाँ से लॉजिक लेके आ रहे हैं आप,
है। 10 बच्चे भी पैदा करिए,
बच्चे
कौन सा ज्ञान पे बात दे रहे हैं?
4 बीबी 40 बच्चे नहीं चलेगा,
अरे
नहीं कौन सा ज्ञान दे रहे हो
मुसलमान बच्चे पैदा
4
भाई, ये तो बता
करते थे तो
बीबी 40
दो।
ये नहीं सोचता
बच्चे नहीं चलेगा,
नहीं कौन सा ज्ञान दे
मुसलमान
भाई बारी बारी बोले,
रहे हो?
रोजगार पैदा
बारी
देश के अंदर नहीं
करते हैं।
बारी से।
चलेगा।
अगर वो बच्चे
आबादी ब्राह्मणों की बढ़ी है 3.5%,
4 बीबी
रोजगार
मुसलमानों की 7.5% कम हुई है।
40 बच्चे कानून नहीं चलेगा।
ठीक है, हो गया, हो गया।
हिंदू तो बच्चे पैदा भी नहीं कर पा रहा ना रोजगार पैदा कर पा रहा।
कानून की आवश्यकता है और इसका समर्थन करिए आप।
चलिए भाई बारी बारी से जी। जगदीश भाई अपनी
अरे मैं तो यही कह रहा हूँ, देश का कानून 77 में बन चुका था, आज आपके पेट में दर्द आज हो रहा है।
4 बीबी 40 बच्चे नहीं चलेगा, कानून नहीं बना, कानून कभी नहीं बना, कानून नहीं।
अरे भागवत जी, अरे क्यों नहीं बना? ये नसबंदी क्या थी?
कौन सा कानून
ये
देखिए कानून वाली बात नहीं है
बताइए आप?
77 में इंदिरा जी ने कानून
क्या सजा है,
केसी जैन जी,
बनाया था, जब सरकार गई थी
क्या
कानून वाली बात नहीं
तब
सजा है, क्या कानून
है। ठीक है,
इंदिरा जी वापसी लौटी
बताइए आप?
पेट में दर्द
है।
ठीक है भाई,
आप गलत फहमी में है फिर।
फिर जाहिलियत वाली बात करते हैं, क्या कानून
बारी बारी बोलिए, बारी बारी से,
8-8, 10-10 बच्चे
बताइए ना आप?
बारी बारी
अरे हम
हो गए थे
बोलिए।
बता तो रहे,
इस सेक्शन में कौन सा कानून बना है?
पहले सरकार
नसबंदी का कानून, जनसंख्या नियंत्रण नसबंदी
इस सेक्शन में कौन सा कानून बना
मगर
थी,
बताइए आप?
पैदा हुई है 2010 के बाद
जनसंख्या नियंत्रण क्या था?
जनसंख्या नियंत्रण के
जनसंख्या नियंत्रण कानून बना
हम तो हमारे
लिए
था।
तो इसलिए
प्रोत्साहित किया गया,
हो गया, हो गया
देखिए लव जिहाद कानून बना हुआ
पहले
जनसंख्या नियंत्रण का
था।
जी,
जनसंख्या थी,
कोई कानून नहीं आया, कोई
आप सिर्फ लफाजी कर रहे हैं आपकी सरकार।
पहले
ठीक है
बाउंडेशन नहीं है,
और सुन लीजिए
बच्चे पैदा
कोई
जैन साहब,
करते थे,
जी
अधिकारों का हनन नहीं है।
अरे सुनिए जैन साहब सुनिए,
करते हैं।
अगर आपके 10 बच्चे
आप
आज हिंदुओं की
हो तब भी
मुसलमानों की
आबादी घटती जा रही है,
आपको सारे
चिंता ना करिए,
इसलिए चिंता का विषय
अधिकार हैं,
जी
है।
मुसलमान कल भी पंचर बना लेता था, आज भी बना लेगा, आप अपनी चिंता करिए खाली, आप मुसलमानों की चिंता छोड़ दीजिए।
2 बच्चे हो तब भी आपको सारे अधिकार हैं। अगर कानून होता ना तो ये 4 बीबी 40 बच्चे से कब तक खत्म हो गया होता।
जैन साहब मुसलमानों की चिंता छोड़ दीजिए आप।
ठीक है जी।
मैं बार बार ये कह रहा हूँ, आप अभी कह रहे थे कि 20 साल पहले मुसलमानों की दुर्दशा थी, पंचर बनाता था, अब आपने साइकिलों का शोरूम खुला दिए।
ये 4 बीबी 40 बच्चे नहीं चलेगा, इसको परिवर्तन की आवश्यकता है।
नहीं सुन तो लीजिए, आप
जी।
हिंदुओं ने
1.5 गुना
मोटरसाइकिलों का शोरूम खुला दिया
जो है बुजुर्गों से सीख लेनी
आबादी की वृद्धि का दर है,
आपने, मोदी जी ने 9 शोरूम खुलाए हैं।
चाहिए, बुजुर्ग कितने बच्चे पैदा करते थे,
मुसलमानों में 2 गुना
अरे
आज हिंदुओं
वृद्धि की दर है आज की
बताइए तो सही
को जो है सीख लेनी चाहिए
आबादी की।
अरे भाई बारी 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 बारी, हो गया, हो गया, हो
बुजुर्गों से अपने कि ज्यादा से ज्यादा बच्चे पैदा करना चाहिए।
2.36
अगर कानून आए तो
गया, हो गया, हो गया,
पॉपुलेशन रेट
सबके लिए समान आना
हो गया।
2.36
चाहिए, कानून
और मेहमान भी, और
मुसलमानों का, और
आए
मेहमान भी भाई, हो गया,
हिंदुओं का
सबके लिए समान चाहिए,
जैन साहब,
1.94 है।
हो गया मेरे भाई, हो गया
समान रूप से लागू
सच बोल रहा हूँ भाई,
हिंदुओं का
होना चाहिए। अगर
केसी भाई, हो गया
क्यों
जनसंख्या नियंत्रण
1.94 है।
चिल्ला रहे हो?
जगदीश भाई, हो गया, हो गया।
की बात है तो सभी के लिए समान रूप से होनी चाहिए।
जगदीश भाई अपनी बात कम शब्दों में कहे, समय कम है, बोलिए जगदीश भाई, बोलिए, सुनिए जल्दी बोलिए।
देखिए पहले क्या होता था, हिंदुओं के बुजुर्ग थे वो 8-10 बच्चे पैदा किया करते थे, मगर 2010 के बाद जो है हिंदुओं में एक बात आ गई कि हम तो हमारे दो बच्चे की बात आ गई, इसलिए हिंदुओं की जनसंख्या कम होती जा रही है।
अच्छा, तो क्या कर रहे हिंदू ज्यादा बच्चे पैदा करें क्या, क्या बोलना चाह रहे हैं?
पहले के बुजुर्गों से आज अपने पूर्वजों से सीख लेनी चाहिए 8-10 बच्चे पैदा करने की।
ऐसा करिए आप भी जो है 12 बच्चे पैदा करिए। जगदीश जी आपको कौन रोक रहा है?
बस यही तो खराबी है, यही गंदी मानसिकता है, यही गंदी
अरे तो हम हिंदुओं की आबादी की बात कर रहे हैं,
कौन रोक रहा है आपको?
मानसिकता यही
बात कर
आपने गौर
अरे
रहे हैं हम,
कम करिए, ये कहिए, ये कहिए हम भी कम करेंगे, आप भी कम करें, ये कहिए, ये मत
भाई आपके तमाम नेता, भाजपा के तमाम नेता कहते हैं कि एक एक आदमी 10-10 बच्चे पैदा करे।
जी
प्रज्ञा जी कह रही है,
कहिए कि हम 12 पैदा करते हैं, आप 14
जी
साध्वी जी कह रही है,
पैदा करें, ये गलत
जी
साक्षी महाराज कह रहे हैं,
मानसिकता है।
जी
अरे
भविष्य की बात
देश
गिरिराज ने भी कहा है,
देश के
के विकास के लिए
अरे गिरिराज
दोबारा से बंटवारा
ये आवश्यक है आज
ने भी कहा है, तमाम
जी
कि हर एक वर्ग, हर एक समाज
केंद्रीय मंत्री कह रहे हैं कि एक एक हिंदू
जी
बच्चों पे नियंत्रण करे, आबादी पे नियंत्रण करे, ये सबके लिए आवश्यक है।
10-10 बच्चे पैदा करे। अरे भाई करिए, हम रोक रहे हैं तो बता दीजिएगा, हमसे ना पैदा कराइएगा।
जी बोलिए बोलिए बोलिए। ताहिर भाई, ताहिर भाई कुछ बोलना चाह रहा है, बोलिए ताहिर भाई।
ये जो मुद्दे हैं आपके जनसंख्या नियंत्रण के, देखिए ये मुद्दा गंभीर है, इसे जो है बहुत सीरियसली समझना चाहिए चीजों को।
जी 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 जल्दी बोलिए जी।
आखिर इतना प्रॉब्लम क्रिएट क्यों हो रही है?
हम्म
और भारतीय जनता पार्टी को सलाह दी है मोहन भागवत ने, भाई सरकार ही को सलाह है कि आपके
हम्म सलाह नहीं दी, पब्लिक को बोला भाई, सलाह नहीं दी है।
अरे भाई पब्लिक नहीं तो गवर्नमेंट भी है, पब्लिक से ही तो है गवर्नमेंट, गवर्नमेंट भी तो पब्लिक है।
अच्छा, उनको सलाह दे रहे थे, बीजेपी के दफ्तर में जाके सलाह दे रहे थे, मंच से कह दी है उनको।
तो सलाह सार्वजनिक दिया है उन्होंने, सलाह सार्वजनिक दिया है,
पहले नरेंद्र मोदी और भागवत जी से
जी
जिससे जो है मैंने आपको बार
बात हुई होगी।
अच्छा
ये राजनीतिक मुद्दे भाई साहब।
बार कहा मुद्दों से भटकाने के लिए सिर्फ जो है ये एक शगुफा है।
अच्छा अच्छा
रही बात एक अगर नियंत्रण,
ये सबसे बड़ा मुद्दा है, ये शगुफा नहीं है,
जी जी
जैन साहब सुन लीजिए, जैन साहब सुन लीजिए,
ये सबसे बड़ा मुद्दा है, सबसे बड़ी
जी
जैन साहब सुन लीजिए,
समस्या है आबादी।
जी बोलिए
आबादी की वजह
थोड़ा
हाँ जाहिर सी बात है, रोजगार तो आप दे
से नौकरियां नहीं मिल रही हैं,
सा
नहीं सकते हैं,
जी
आबादी की वजह से खाने के लाले
वेट करो भाई,
विकास कर नहीं सकते, यही मुद्दे लेके आएंगे भाई।
पर है, आबादी की वजह से आवास की
जी
गौरव जी,
समस्या है, आबादी की वजह से जंगल कट रहे हैं,
अरे जैन साहब आपको तो एक फिर मिल गया लड्डू, नहीं
सुनिएगा,
सारी समस्या की जड़
आपको एक लड्डू फिर मिल
कोई
आबादी है।
गया,
बात नहीं,
ये बढ़ती हुई
क्योंकि मुद्दा है नहीं कोई।
कानून
अरे भाई समय कम है, समय कम है,
आबादी सारी समस्याओं की जड़ है,
नहीं, विकास आप कर नहीं सकते,
समय कम है।
सारी
सुनिए गौरव जी,
रोजगार आप
समस्याओं की जड़
मेरी बात
दे नहीं सकते,
अरे भाई
बढ़ती हुई आबादी है।
सुनिएगा।
और इनको बहुत पीड़ा हो रही
आपके पास यही मुद्दे हैं,
ठीक है
है, बहुत
शगुफा हम भी नहीं कह रहे हैं,
ठीक है,
पीड़ा हो
हम भी इसको बड़ा
चल ठीक है ठीक
रही है।
मुद्दा बता रहे हैं भाई।
है ठीक है। गजन भाई जल्दी बोलिए, क्या बोलना चाह रहे हैं
कहीं आबादी, कहीं कानून ना आ जाए,
देखिए दो चीजें हैं,
जी?
इनको डर लग रहा है, इन्हें डर लग रहा है कहीं कानून ना आ
सबसे महत्वपूर्ण चीज है
गजन भाई बोल रहे हैं, गजन भाई बोल रहे हैं, बोलिए।
जाए।
भारतीय जनता पार्टी।
आमिर भाई को डर लग रहा है कहीं कानून ना आ जाए,
जैन साहब
अच्छा
अरे कानून
प्लीज, जैन साहब, अरे रुक
4 बीबी 40 बच्ची
पहले मुझे डर नहीं लग
जा यार,
का
रहा है, मैं तो
रुक जाओ यार।
ठीक है
कहीं जो इनका सिस्टम है उसमें
आपसे ज्यादा कानून मानता हूँ।
जी
रोक ना लग
अरे
जैन साहब,
जाए कि 4 बीबी 40 बच्चे जो अभी तक चल रहा है
वही मैं, आप अपने नेताओं की जबान पे लगाम
जी
जैन
इसमें
लगाइए जो एक एक
साहब,
कहीं रोक ना लग जाए, इनको इस बात का
से 10-10 पैदा करा रहे हैं।
ठीक
हमें कोई डर नहीं लग रहा है,
डर है। अरे कानून आएगा तो
जी
हम कल भी नहीं डरे थे, आज भी नहीं
सबके लिए आएगा,
हो
डर रहे हैं।
जी
गया यार।
कानून केवल मुसलमानों के लिए नहीं आएगा,
अच्छा ठीक है, देखिए
सबके लिए आएगा,
कानून केवल हिंदुओं के लिए नहीं आएगा,
ऐसा है जैन साहब प्लीज,
सबके लिए आएगा।
कानून आएगा तो सबके लिए आएगा।
जैन साहब, अरे मेरा नंबर है, मैं बोलूंगा, सुनिए महोदय।
गजन भाई बोलिए बोलिए बोलिए
देखिए मोहन भागवत जी ने बहुत सीरियस होकर के इस बात को कही है और उसका दर्द देखिए।
जी
दो मुस्लिम यहाँ पे बैठे हैं और इनको दर्द बहुत तेज है, इनके अंदर दर्द स्टार्ट हो गया।
जी अच्छा अच्छा हाँ,
और स्टार्ट क्या हो गया, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी को ये जानते हैं कि निष्क्रिय रूप से सरकार बैठी है, 7 साल में केंद्र से हो गई यहाँ पर सरकार, जनसंख्या नियंत्रण पर कोई बात नहीं,
फिर डर क्या है अगर आप निष्क्रिय बोल।
गजेंद्र भाई
अच्छा
कोई बात नहीं करेंगे ये।
सक्रिय कर देंगे आपको, निष्क्रिय को सक्रिय कर
अच्छा
जनसंख्या नियंत्रण पर कोई बात ये करना ही नहीं चाहती है भारतीय जनता पार्टी।
देंगे गजेंद्र भाई।
अच्छा।
इसलिए बार बार उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री और संघ के प्रमुख को मजबूरी में ये बात को कहना पड़ रहा है कि जनसंख्या नियंत्रण कानून बहुत आवश्यक है, बहुत आवश्यक है।
हाँ जी अच्छा, आवश्यक है जी।
गौरव जी सुनिएगा मेरी बात।
सरकार कान में रुई डाल के बैठी है, सरकार
जी।
गौरव जी,
कान में रुई डाल के बैठी है, सरकार कुछ नहीं बोलने वाली है और सरकार कुछ नहीं करने
लेता हूँ, बात लेता हूँ भाई, बात लेता हूँ, रुक जाइए 2 मिनट रुकिए, समझ लीजिए,
गौरव जी,
वाली है, सरकार कुछ करने वाली भी नहीं है, सरकार कुछ नहीं करने वाली है।
बात लेता हूँ आपकी, बात लेता हूँ जी। अच्छा,
सरकार को अगर कुछ भी करना होता तो इस पर बयान देती।
फिर क्यों डरे हुए भाई ये लोग, फिर डरे हुए क्यों है फिर आमिर भाई और ताहिर भाई?
और देखिए ताहिर भाई और ये लोग क्या हो रहे हैं, क्योंकि संघ की एक विंग है और वो विंग क्या है, मुस्लिम विंग है, और उसमें मुसलमान सम्मिलित होते जा रहे हैं।
हाँ अच्छा, फिर आप बोलेंगे जाल फंसा रहे हैं। अच्छा अच्छा अच्छा
संघ एक बहुत बड़ा संगठन होगा राष्ट्र में।
अच्छा जी,
और ये भी जान लीजिए, राजनीतिक दल वहां अपने घुटने पे बैठेंगे सरकार बनाने के लिए, क्योंकि हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई
हाँ, अरे बाप रे, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, हो गया हो गया,
गौरव जी, गौरव जी,
सभी संघ में होंगे और
बोल लीजिए जी
गजेंद्र जी, मैं ये बात बहुत पहले कह चुका हूँ
संघ की स्थिति बहुत बड़ी होगी।
जी
कि मुस्लिम राष्ट्रीय मंच जिस दिन आरएसएस ने बनाया था उसी दिन मुझे लग गया था कि आरएसएस की मंशा यही है कि
जी, हाँ
बिल्कुल
सारे देश के राजनीतिक हमारे चौखट पे घुटने
हाँ
बिल्कुल
टेकें।
हाँ,
बिल्कुल बिल्कुल घुटने टेकेंगे।
बिल्कुल ये बात मैं आपकी सहमत हूँ,
चलो फिर
और
लेकिन जैन साहब का मैं एक जवाब देना चाहता हूँ। जैन साहब कह रहे थे कि जो मुसलमानों की दुर्दशा 20 साल पहले थी, तो मैं जैन साहब से पूछना चाहता हूँ कि आप उसमें सुधार क्या हुआ बता दिए।
बोलिए, समय कम है
चलिए 20 साल पहले मुसलमान पंचर बनाता था
जी
आज भी बना रहा,
मोटरसाइकिलों के या साइकिलों के, अब शोरूम कहाँ कहाँ खुल गए, जरा वो उसकी लिस्ट बता दीजिए।
अरे भाई 20 साल पहले
आज भी बना रहा है मुसलमान।
अरे जब मदरसों से बाहर निकलेंगे
हाथ
गौरव जी सुनिएगा।
तब सुनेंगे ना।
जी,
अरे अब आपकी
से पंचर
आप
बात क्या
बनाता था,
नहीं चाहते मदरसों से बाहर निकलना, आप
हमारा यही तो दोगलापन है आपका, यही
गौरव जी,
सिर्फ और सिर्फ मदरसों
दोगलापन है।
मैकेनिकल पंचर बना रहा है।
में रहना चाहते हैं, तो कोई क्या करे आपके
आप एक जगह पे टिकते नहीं है, यही तो
हाँ
लिए?
दोगलापन है आपका
मदरसों का
गौरव जी,
कि एक जगह पे टिकते नहीं है।
सर्वे हो रहा है, आपको पीड़ा हो रही है।
जी
आप मदरसों पे आ गए।
सरकार आपको
जी,
अरे इन्हीं मदरसों के बच्चों ने नीट में
आवास दे रही है, आपको पीड़ा हो रही है। सरकार आपका मुफ्त में इलाज करा रही
1200
टॉप किया है,
है।
जी
गौरव जी,
सरकार का आपका योगदान क्या
नीट में टॉप किया है, टॉप।
जी
है?
जैन साहब ज्ञान ले लीजिए हमसे थोड़ा सारा,
देश के विकास में आपका क्या योगदान है?
जी जी
नीट में टॉप किया है इन मदरसों के
आपका
भाई अगर
बच्चों ने।
योगदान क्या है देश के विकास में?
शर्म आनी चाहिए आपको, गुमराह करते हैं, झूठ बोलते हैं बैठ करके टीवी पे।
आप तो सिर्फ मुफ्त में चीजें ले रहे हैं सरकार से, अनाज आप मुफ्त में ले
जी
नहीं, जैन साहब को मदरसों से दिक्कत है तो मदरसों
रहे हैं, 10 बच्चे हो गए ज्यादा अनाज आएगा। जब
बड़ी दिक्कत है जैन साहब को
सर्वे
आपकी छोटी सोच
मदरसों
कराए भाई,
है,
से,
सरकार आपके पास है, मदरसों का नाम
छोटी मानसिकता है, तो कोई क्या करे?
वही तो बता रहे हैं
जब
अबे सर्वे
ना,
छोटी
नहीं बदल
हो रहा भाई
सोच और छोटी
आपके मुद्दे
दीजिए।
बेहतर के लिए
का
गौरव जी,
मानसिकता से
कुछ नहीं है
भाई,
बाहर निकलेंगे सब कुछ
और कुछ नहीं है,
बेहतर के सर्वे हो रहा भाई यहाँ पर, ठीक है,
ना।
सिर्फ हिंदू मुस्लिम करते रहिए
हो गया
10 बच्चे हो
जैन
हो गया
आप हिंदू मुस्लिम करते
गए, 50 किलो अनाज आ जाएगा।
हो गया हो
रहिए,
आपकी
गया हो गया
आपके मुद्दे का कुछ
साहब मदरसों
हो गया हो गया
मानसिकता ये है।
का नाम कब बदलेगा?
हो गया हो गया। पर यहाँ जैन साहब गजेंद्र भाई बोल रहे हैं मदरसे से क्या दिक्कत है मदरसे से आपको?
मदरसों का नाम कब बदलेगा?
गौरव जी, गौरव जी सुनिएगा।
बस जी जल्दी बोलिए जी
देखिए, मदरसों से दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर मदरसों में आधुनिक शिक्षा की पहल, आधुनिक शिक्षा की व्यवस्था सरकार करती है, माननीय योगी आदित्यनाथ
जी जी जी
आपने करी है
जी कहते हैं
जी
नहीं? कहाँ सरकार ने करी,
एक हाथ में कुरान
जी
कब
गौरव
हो और
करी?
जी,
जी
एक हाथ में कंप्यूटर हो
अरे बताइए कब करी?
जी
तो आपको पीड़ा होती है, तो आपको दर्द होता है, तब आप
अरे मदरसों में इंग्लिश भी पढ़ाई जा रही पहले से,
जी
बात मानेंगे ओवैसी की,
सरकार ने कहा हम संस्कृत पढ़ाएंगे,
ठीक है जी
तब आप चले जाएंगे ओवैसी की शरण
कहाँ है संस्कृत टीचर?
जी
में कि ओवैसी हमारे लिए
नहीं, कहाँ है संस्कृत टीचर?
जी
बहुत अच्छा है।
अभी 19 से पहले उन्होंने बयान दिया था संस्कृत टीचर
क्यों? क्योंकि ओवैसी
ठीक है
पढ़ाएंगे,
चाहता है आप पंचर बनाते रहे,
ठीक है ठीक है, हो गया,
कहाँ है आप बताइए? अरे सिर्फ फ्रॉड है,
ओवैसी चाहता है कि आप पंचर बनाते रहे,
ठीक है
सिर्फ फ्रॉड है
और आप भी चाहते हैं कि
ठीक है ठीक है
बीजेपी, कुछ नहीं है, कोई धरातल पे काम नहीं किया, किसी के लिए नहीं
आपके लोग पंचर बनाते रहे। क्यों पंचर बनाते रहे?
जी
किया है। अरे मुसलमानों को छोड़ दीजिए,
पंचर बनाएंगे तभी तो आपके पीछे चलेंगे।
जी
झंडा लेके काहे को
आपने हिंदू के लिए क्या किया वो बताइए?
जी जी
चलेंगे?
अरे आपने हिंदुओं के लिए क्या किया बताइए?
जो मुसलमान गरीब नहीं होगा,
जी
लाखों फैक्ट्रियां बंद हो गई।
पीड़ित नहीं
जी,
आपने कहा 2 करोड़ प्रतिवर्ष नौकरियां देंगे, कहाँ थी बताइए?
होगा, शोषित नहीं होगा, तो मुस्लिम नेताओं के
ठीक है
सारी
पीछे वो
ठीक
फैक्ट्रियां बंद
झंडा लेके क्यों
ठीक है ठीक है,
कर दी बिहार में।
चलिए
हो गया हो गया
अरे पार्ले
भरत जी।
हो
जी में
आप चाहेंगे झंडा
गया हो गया, समय क्या बोला,
25,000 आदमी
लेके चले मेरे पीछे?
समय हो गया, आप सभी हो गया हो गया, चलो ठीक है।
निकाल दिया गया। अरे आप टोटल फ्रॉड है।
आप सभी मेहमानों का इस कार्यक्रम में जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो यहाँ पर जो चर्चा थी बहुत महत्वपूर्ण थी, और चर्चा ये थी कि मोहन भागवत के बयान क्या, उन्होंने जनता को संबोधित किया और वहां पर बताया कि हाँ, जनसंख्या नीति बननी बहुत जरूरी है, क्योंकि अगर सभी धर्मों पर ये लागू समान रूप से हो जाएगी तो कहीं ना कहीं विकास की जो व्यवस्था है वो तेजी से बढ़ सकेगी। संसाधन कम है और इस नीति की चर्चा लगातार लंबे समय से चलती आ रही है। हालांकि बयान पर विपक्ष का आरोप प्रत्यारोप शुरू हो गए हैं, पर कहीं ना कहीं नीति बहुत आवश्यक है, क्योंकि जनसंख्या को नियंत्रण करने के लिए अगर कोई नीति आती है तो उसका तहे दिल से स्वागत करना चाहिए। वो नीति समान रूप से लागू हो, इसकी व्यवस्था भी होनी जरूरी है। उस नीति का व्यापक प्रचार भी हो कि लोग समझ सकें कि हाँ, इस नीति का मेन लाने का कारण क्या है, उद्देश्य क्या है, तभी व्यवस्थित व्यवस्था हो पाएगी। अगर हम चाहते हैं कि देश विश्वगुरु बनने की तरफ अग्रसर हो, देश में विकास हो, तो यह सभी धर्मों को समान व्यवस्था देते हुए, समान अधिकार देते हुए और समान व्यवस्थाओं से यहाँ पर नीतियाँ लागू होनी चाहिए, तभी देश विकास की व्यवस्था पर आगे बढ़ता चला जाएगा। अन्यथा आरोप प्रत्यारोप का दौर जो हमारे देश में शुरू चलता आ रहा है वो चलता रहेगा। चुनाव भी पास है, कोई इसको चुनाव से देखता है तो कोई व्यवस्था से देखता है, कोई टारगेट से देखता है, तो कोई यहाँ पर नुकसान से देखता है, पर यहाँ पर नुकसान यहाँ पर कोई नहीं। नुकसान केवल यहाँ पर यह है कि अगर कोई भी चीज़ देश के लिए, कोई भी नीति या कोई कानून देश के लिए आता है और वास्तव में वो देश के लिए बेहतर है, तो उसको तहे दिल से स्वागत करना चाहिए। आरोप प्रत्यारोप राजनीति चलती रहेगी। तो आज की चर्चा में इतना ही। मुझे नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।